ओके, अच्छा, अगर आप ध्यान देंगे सर हमारा, अ, अनदर टॉपिक क्लबिंग भी ओवर हो चुका है। This is the day 11 of your CA final fast track for May 24 and November 24। Sir कौन कौन से टॉपिक हम लोगों ने खत्म कर दिए हैं? लास्ट वीडियो के अंदर में हमने क्लबिंग खत्म किया था एंड क्लबिंग के बाद अगर आप देखेंगे, क्लबिंग के बाद अगर आप देखेंगे there is some unsolved question और अनसॉल्व्ड क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद हम लोग क्या करेंगे सर, आगे बढ़ेंगे। तो चलिए आ जाइए। Last concept we did was cross transfer और क्रॉस ट्रांसफर के बाद आता है आपका क्या बेटा, अनसॉल्व्ड क्वेश्चंस। यस और नो? तो चलिए आते हैं अनसॉल्व्ड क्वेश्चंस के ऊपर। पहला जो क्वेश्चन लिया गया है ये माइनर के इनकम के ऊपर बेस्ड है, ये माइनर की इनकम के ऊपर बेस्ड है। अगर मैं सिंपल सी बात करूँ, राइट, सिंपल सी बात करूँ तो टॉपिक के अंदर में एक ही चीज है जिसको आपको ध्यान में रखना है। अगर आप माइनर की इनकम को क्लब कर रहे हैं, अगर आप माइनर की इनकम को क्लब कर रहे हैं तो फिर जो एग्जम्पशन है 1032 का 1500 रुपीज वो आपको मिलने वाला नहीं है। मतलब अगर हम नए एस्पेक्ट में भी देखें, क्योंकि मई 24 के अंदर में 115 बीएसी एक डिफॉल्ट स्कीम हो चुकी है, तो अगर हम मेन एस्पेक्ट के अंदर में भी देखें तो एक ही चीज है जिसको इस पूरे चैप्टर के अंदर में ध्यान रखना पड़ेगा, वो है कि अगर माइनर इनकम क्या हो रही है, क्लब हो रही है, माइनर इनकम क्या हो रही है, क्लब हो रही है, तो जो 1500 रुपीज पर चाइल्ड का आपको एग्जम्पशन मिलता है वो 115 बीएसी में मिलने वाला नहीं है। एक्सेप्ट दिस, बाकी सारी चीजें आपकी सेम रहने वाली है। तो आप क्या कर सकते हो सर, कंटिन्यू कर सकते हो। तो चलिए आइए, राइट, पहला प्रॉब्लम नंबर 1 से हम लोग शुरुआत कर देते हैं। एवरीबॉडी रिक्वेस्टिंग कि आप प्रॉब्लम नंबर 1 देखें। देखो बेटा, डन। नाउ, नाउ अब अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे, compute the gross total income of mister A and Mrs A from the following. Salary income दी है, मिसेस ए की भी सैलरी इनकम दी है, माइनर की इनकम भी दी हुई है। नीचे आकर बोला है भैया brief working is sufficient, detailed computation under various head is not required. अब अगर इस प्रॉब्लम को ध्यान से देखोगे तो प्रॉब्लम में कहीं नहीं लिखा है कि भैया ओल्ड स्कीम ऑफ taxation के हिसाब से सॉल्व करना है या न्यू स्कीम ऑफ taxation के हिसाब से सॉल्व करना है। बस हमें यह बोलना है कि भैया आप you know क्या होगा इस प्रोविजन का। तो हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं अज्यूमिंग not opted for 115 BAC। हम इस अजम्पशन से सॉल्व करते हैं, यहाँ पे लिख भी देते हैं assuming not opted for 115 BAC, बराबर है, assuming not opted for 115 BAC। Is that done? चलो बढ़ते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे, चेक करो।
मिस्टर ए की इनकम दी है, मिसेस ए की इनकम दी है। अब मैं आपको बताता हूं इसका फॉर्मेट भैया आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं और कैसे आपको मार्क्स आएंगे, राइट। फिर हर बार के परंपरा के हिसाब से कुछ क्वेश्चन हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन के भी उठाएंगे। Question number one, total income of Mister A and Mrs A, बराबर है, total income of Mister A and Mrs A. अब अगर आप ध्यान से देखो, यहाँ पे कॉलम बनाना पड़ेगा particulars, Mister A Mrs A, ठीक है। सबसे पहले सैलरी इनकम दी हुई है दोनों की जो कि कंप्यूटेड है। मिसेस ए की 230 है, मिस्टर ए की भी 230 है। Salary income two lakh thirty thousand, two lakh thirty thousand. आ गया क्या बेटा, देख लो, दोनों चीजें done. Income of minor son B from company deposit. अच्छा जी सर, माइनर इनकम का और एक इनकम दिया हुआ है आपको, माइनर इनकम की एक और इनकम आपको दी हुई है, इंटरेस्ट ऑन बैंक डिपॉजिट भी आपको दिया हुआ है, gift received by C from Mrs A friends दिया हुआ है। अगर हम ध्यान से देखें, इनकम बिफोर क्लबिंग जो है ये दोनों की सेम है। अब आप क्लबिंग किसी के भी हाथ में कर दो कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज इनकम बिफोर क्लबिंग क्या है, सेम है, बराबर है। हमारा रूल क्या था कि अगर जिस पेरेंट्स की इनकम ज्यादा बड़ी होगी, क्लबिंग जो होगा वो उसके हाथ में होगा। अब यहाँ पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला, यहाँ पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला, क्यों? क्योंकि दोनों की इनकम क्या है, सेम। तो आप ए में मिलाओ बी में मिलाओ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तो हम ए में मिलाते हैं। Income of minor son B from company deposit, ठीक है, यहाँ पे हम लोग ऐड कर रहे हैं income of minor son B from company deposit. कितना रुपए है मालिक बताओ जल्दी से, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। इसमें से क्या माइनस करना है बोलो जल्दी से, एग्जम्पशन माइनस करेंगे। कौन सा एग्जम्पशन माइनस करेंगे सर? अंडर सेक्शन 1032, क्योंकि हम इस अजम्पशन पे सॉल्व कर रहे हैं कि 115 बीएसी ऑप्ट नहीं किया है। पंद्रह सौ रुपया माइनस कर दो सर, पंद्रह सौ रुपया पर चाइल्ड, तो बस काम खत्म हो गया सर। ये आ गया थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज, बराबर है। याद रखें हम इस अजम्पशन पे सॉल्व कर रहे हैं कि भैया they have not opted for 115 BAC, clear है। Income of minor son minor daughter C from special talent, Minor daughter C from special talent कितना बोलो जल्दी से? बत्तीस हजार। क्या पकड़ेंगे? निल, बिकॉज स्पेशल टैलेंट से अगर कोई इनकम आ रही है, ये इनकम क्लब होती नहीं। देख पूरा पेपर ना प्रेजेंटेशन का गेम है, मेरी बात याद रख। देख हो सकता है तेरा नवंबर 23 के अंदर में क्लियर नहीं हुआ हो, पर पूरा गेम ही प्रेजेंटेशन का है। कहां कहां गलती हुई ये सर्च करना पड़ेगा, कहां कहां मिस्टेक हुई ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, और उसी बेसिस पे क्या होगा, तेरा पासिंग परसेंटेज आ सकता है, नहीं तो नहीं आ सकता। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस उतना ज्यादा बेटर। जिधर से क्वेश्चन मिल रहा है उधर से उठा के सॉल्व कर, कोई फर्क नहीं पड़ता। जिधर से क्वेश्चन मिल रहा है उधर से उठा करके सॉल्व कर, जितना ज्यादा सॉल्व करेगा उतना ज्यादा तेरे को बेनिफिट होगा। समझ में आया? नोट लिख, वर्किंग नोट लिख। Interest on bank received by C on deposit made out of her special talent. अब देख income out of special talent क्या है, क्लब नहीं होता, लेकिन उसको आपने कहीं इन्वेस्ट करके उस पर इंटरेस्ट इनकम अर्न किया, वो इन्वेस्टमेंट से आने वाली इनकम हो गई, वो स्पेशल टैलेंट इनकम नहीं हुई। तो interest on bank deposit, interest on bank deposit कितना बेटा, थ्री थाउजेंड रुपीज रिसीव हुआ, बराबर। हम इसमें से क्या माइनस करेंगे सर, एग्जम्पशन माइनस करेंगे पंद्रह सौ रुपए पर चाइल्ड, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हम क्या करेंगे tax, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हम क्या करेंगे बेटा tax. नेक्स्ट है बेटा गिफ्ट रिसीव्ड बाय सी, किससे, from friend of Mrs A. अच्छा जी, गिफ्ट रिसीव्ड। अब आप सोच के देखिए क्या ये गिफ्ट टैक्सेबल होगा? आंसर इज यस, क्योंकि वो रिलेटिव नहीं है। पर इसकी टैक्सेबिलिटी कितनी होगी? जीरो। इसकी टैक्सेबिलिटी कितनी होगी? जीरो। अब आप पूछेंगे सर जीरो कैसे हो सकती है इसकी टैक्सेबिलिटी? मन में सवाल उठना चाहिए। आप पूछोगे सर जीरो कैसे हो सकती है इसकी टैक्सेबिलिटी? अरे भाई क्यों नहीं हो सकती? टैक्सेबिलिटी बिल्कुल जीरो हो सकती है। क्यों? क्योंकि value of gift does not exceed fifty thousand. जब वैल्यू ऑफ गिफ्ट ही पचास हजार रुपए से ऊपर नहीं जा रहा तो टैक्सेबिलिटी किस बात की अराइज होगी? I hope you are understanding this. फिर टैक्सेबिलिटी किस बात की अराइज होगी? Brief working is not required. तो हो गया आई गेस प्रॉब्लम खत्म। यहां पे टोटल इनकम लिख दो। कंसेप्चुअल क्वेश्चन आप सॉल्व करते जाइए सर, देखिए फिर मजा। इसमें two lakh thirty thousand add back करना पड़ेगा, thirteen thousand five hundred add back करना पड़ेगा, फिफ्टीन हंड्रेड ऐड बैक करना पड़ेगा। ये आ गया sir two lakh forty five thousand, ये आ गया sir two lakh forty five thousand. Yes, Write down note, notes number 1, if value of gift does not exceed 50,000, it is not taxable as gift. ये हो गया इस पे note. Income out of investment made even from a special talent is also clubbed. Even from a special talent is also clubbed. <coughs> Check करो, डन है। चलो जी, notably this question is done. Come to the another question. Concept किसके ऊपर बेस्ड है? Transfer to other person and clubbing के ऊपर बेस्ड है। Mister A has gifted his house valued rupees 50 lakh to his wife. Mrs wife who in turn has gifted the same to Mrs C, their daughter-in-law. The house was let out for 25,000 per month throughout the year. Compute the total income of Mr. A and Mrs. C. Will your answer be differ if the property was gifted to son, husband of Mrs. C? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है, प्लीज चेक। अब अगर आप ध्यान देंगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में तो A has gifted a house property to his wife.
Mrs B who in turn give the same to C. अब सबसे पहले एक बात समझो, हस्बैंड अगर स्पाउस को कोई हाउस प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है, राइट, फॉर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन और विदाउट कंसिडरेशन, तो आपको नहीं लगता यहाँ पे सेक्शन 64 नहीं सेक्शन 27 में डीम्ड ओनर कंसेप्ट आएगा? यही चीज जो आपको कल के वीडियो के अंदर में मैंने बहुत स्पेसिफिकली बताया था। यहाँ पे क्या होता है, जब हस्बैंड स्पाउस को ट्रांसफर कर रहा है, अगर ये हाउस प्रॉपर्टी है तो सेक्शन 27 में डीम्ड ओनर का कंसेप्ट आता है, और अगर ये अदर देन हाउस प्रॉपर्टी है तो सेक्शन 64 अप्लाई होता है। अब यहाँ पे मिस्टर ए किसको गिफ्ट कर रहे हैं सर? स्पाउस को गिफ्ट कर रहे हैं, तो ऐसे केस में डीम्ड ओनर कौन माने जाएँगे? मिस्टर ए, सेक्शन 27 के हिसाब से। पॉइंट नंबर पहला। पॉइंट नंबर दूसरा, उन्होंने किसको ट्रांसफर कर दिया? मिसेस सी को ट्रांसफर कर दिया, their daughter in law, that is son's wife को। अगर सन्स वाइफ को कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर की जाती है फॉर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन और विदाउट कंसिडरेशन, उस प्रॉपर्टी से आने वाला इनकम क्या हो जाता है सर? टैक्सेबल हो जाता है in the hands of transferor. तो यहाँ पे ट्रांसफरर कौन माना जा रहा है? मिस्टर ए माना जा रहा है, तो मिस्टर ए के हाथ में क्या की जाएगी? क्लबिंग की जाएगी। अब एक और बात, मिसेस सी को जो प्रॉपर्टी मिल रही है वो विदाउट कंसिडरेशन मिल रही है, क्या ये टैक्सेबल होना चाहिए? आंसर इज नो। 56 टू 10 जो आईएफओएस हम लोग खत्म करके आ चुके हैं, वहाँ हमने देखा था कि भैया फादर इन लॉ आपके क्या माने जाते हैं? रिलेटेड पार्टी माने जाते हैं। तो जो प्रॉपर्टी मिल रही है वो टैक्सेबल नहीं है, लेकिन उससे आने वाला इनकम जो है वो क्या होगा? क्लब होगा। किसके हाथ में? मिस्टर ए के हाथ में। सो अनदर फैंटास्टिक क्वेश्चन, आपकी जो मई 24 नवंबर 24 के मॉड्यूल आए हैं, ये मॉड्यूल का आपका क्वेश्चन है, मॉड्यूल के अंदर में दिया हुआ ये क्वेश्चन है, मॉड्यूल से भी आपका क्वेश्चन। तो आप एक बात समझ के चलिए सर, मैंने मॉड्यूल से क्वेश्चन लिया हुआ है, मेरी रेगुलर बुक से क्वेश्चन लिया हुआ है, पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन लिया हुआ है, कुछ क्वेश्चन आरटीपी एमटीसी पे उठाए हुए हैं, हर तरीके के क्वेश्चन जहाँ से भी आपका पूरा कॉन्सेप्ट कवर हो रहा है इस फास्ट ट्रैक के अंदर में, वो सब कुछ कवर करके दे रहा हूँ, राइट। ऐसा है कि फास्ट ट्रैक है तो कुछ मेहनत तो मालिक आपको भी करनी पड़ेगी, कुछ मेहनत जो है ये आपसे भी एक्सपेक्टेड है। आइए लिखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। आइए लिखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्या है सर क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर में? As per section 27, if a person has transferred house property to his spouse for inadequate consideration or without consideration, then the transferor would be treated as deemed owner and liable to tax. Transferor would be treated as deemed owner and liable to tax. बराबर है। Next point, further as per section 56 to 10, gift received from relative is not taxable. Hence, property received by daughter-in-law is not taxable as per section 56 to 10. It is not taxable as per section 56 to 10. Further, as per section 64, if any property is transferred to son's wife for inadequate consideration or without consideration, income out of such property is income out of such property is taxable to transferor. Hence, in this case, income from property earned by Mrs. C is taxable to Mr. A.
जहां जहां पे भी लग रहा है कि हाँ यार यहाँ पे अंडरलाइन करना चाहिए, एग्जामिनर को ये पॉइंट ध्यान में आना चाहिए, नीचे अंडरलाइन करो। देखिए डीटी के पेपर के अंदर में सॉल्विंग वाला पार्ट और थियरी वाला पार्ट दोनों एक साथ आता है, यस, पर थियरी वाला पार्ट जो है ये आपको बहुत ज्यादा है और प्रैक्टिकल एस्पेक्ट वाला पार्ट जो दिया है ये आपको बहुत कम दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, दोनों के बीच में एक बैलेंस बना करके चलना और दोनों का ये जो बैलेंस है इसी से आपका काम क्या है होने वाला है, इसी से आपका काम क्या है बेटा होने वाला है। Are you getting the point? Yes, चलो डन है बेटा, दैट्स इट। तो ये थे आपके क्वेश्चंस, कौन से बेटा जो आपके फास्ट ट्रैक बुक के अंदर में दिए हुए हैं। चलिए अब एक काम करते हैं, आप लोग क्या करिए फटाक से क्वेश्चन बैंक निकाल दीजिए, क्वेश्चन निकाल दीजिए अपना, उसमें से भी एक दो क्वेश्चन हम लोग क्या करते हैं देखते जाते हैं, सो that topic के साथ साथ ये टॉपिक भी होते रहेंगे। Done, so let's go to questionnaire. ये किसी का बाकी है तो कंप्लीट कर दो, अदरवाइज गो टू क्वेश्चनर। चलो मालिक डन है। तो अगर ये हो चुका है तो हम लोग चलते हैं फटाफट किसके ऊपर, क्वेश्चनर के ऊपर। क्वेश्चनर के भी कुछ क्वेश्चन को हम लोग क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। आओ जरा देखते हैं, राइट। सबसे पहले आता है क्लबिंग ऑफ इनकम में ट्रू और फॉल्स बेस्ड क्वेश्चन, ट्रू और फॉल्स बेस्ड क्वेश्चन, प्लीज चेक करिए, छोटा सा क्वेश्चन है। State with the reason whether it is true और false, right. Mister Y who is a physically handicap minor, क्या बोल रहा है बेटा वो, physically handicap minor suffering from disability under section 80U earns a bank interest of 50,000 and 60,000 from making bags manually by himself. तो भैया दो तरीके की इनकम अराइज हो रही है, एक बैंक इंटरेस्ट है पचास हजार रुपए का, एक सिक्सटी थाउजेंड मैनुअल बैग्स बना करके आए हुए पैसे हैं। Total income of Y shall be computed in his hand separately. Total income of Y shall be computed in his hand separately. Is it true और फॉल्स? Answer is yes. तीन तरह की माइनर इनकम क्लब नहीं होती। पहली माइनर इनकम जो आ रही है किससे बेटा, आपके, अ, यू नो स्पेशल टैलेंट से, दूसरा मैनुअल वर्क डन और तीसरा माइनर इज हैंडीकैप। अब अगर आप देखोगे यहाँ पे दोनों तरह की इनकम ऐसी है जो क्लब नहीं हो रही। क्लब नहीं हो रही का मतलब एग्जाम्प्ट हो जाएगा क्या? नहीं, it is taxable in the hands of minor only. तो answer is true. The clubbing provision are not applicable in case where the minor child is suffering from any disability. Yes or no? The income of such minor will not be clubbed in the hands of either of the parents. Consequently, the total income Y shall be assessed in his hand separately. Shall be assessed in his hand separately. Are you getting the point? Okay. आते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर।
चलिए एक क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 60 के ऊपर बेस्ड है। यस, आप देख रहे हैं क्वेश्चनेयर के अंदर में भी हर कैटेगरी के ऊपर एक क्वेश्चन रखा गया है। देखिए एक ही क्वेश्चन को मैं अलग-अलग नाम से बैठा हूं, उससे बेटर है मैं अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन दूं। भले ही क्वेश्चन कम होंगे पर आपको ऑलमोस्ट हर सेक्शन के ऊपर बेस्ड एक क्वेश्चन मिलना चाहिए। अब सेक्शन 60 क्या था बेटा? Transfer of income without transfer of asset, याद आ रहा है तुमको? सेक्शन 60 क्या था? Transfer of income without transfer of asset, income shall be clubbed in the hands of transferor, उसी के ऊपर एक बेस्ड है। ये जो क्वेश्चन है अगेन आपके नए मॉड्यूल से मई 24 नवंबर 24 के मॉड्यूल से लिया हुआ है, तो ये अगेन नया क्वेश्चन है। Watson has transferred his duly registered document. Watson has transferred through a duly registered document income arising from godown to his son without transferring the godown. अब आप बताइए, अगर हम इनकम ट्रांसफर करते हैं without transferring the godown, will it be clubbed? Answer is yes, as per section 60. अब लिखेंगे कैसे इसको? लिखना पड़ेगा as per section 60, if any person transfer the income from the asset without transferring the asset, the income shall be clubbed in the hands of transferor. The income shall be clubbed in the hands of transferor. तो चेक कीजिए, as per section 60, where there is a transfer of income from asset without transferring the asset itself, such income shall be included in the total income of transferor. Hence, rental income derived from godown shall be clubbed in the hands of Watson. Shall be clubbed in the hands of Watson. Are you getting the point? चलिए नेक्स्ट, एक है स्पाउस के क्लबिंग के ऊपर, चेक करिएगा, एक है स्पाउस के क्लबिंग के ऊपर 64(1 के। Mister A hold shares 25% voting right in X limited, right, यानी यहां पे सब्सटैंशियल इंटरेस्ट आ गया। Mrs A is working as a computer software programmer in X limited at a salary of 30,000 per month. She is however not qualified for the job. बताइए, she is however not qualified for the job, फिर भी उसको क्या मिल रही है? रेम्यूनरेशन मिल रहा है। क्या सेक्शन 64 की क्लबिंग प्रोविजन एप्लीकेबल होगी? Yes. The other income of Mr. A and Mrs. A are given as under, right? Compute the gross total income of Mr. A and Mrs. A. Particulars Mr. A, Mrs. A, ऐसे तीन कॉलम बनने चाहिए, राइट? सबसे पहले इनकी अदर इनकम कौन-कौन सी है वो देख लेते हैं। अदर इनकम क्या है मिस्टर ए और मिसेस ए की? मिस्टर ए की 7 लाख रुपीस है, तो ये आ गई मिस्टर ए की 7 लाख रुपीस, ठीक है। अब मिसेस ए को जो इनकम आ रही है किससे आ रही है बेटा? सैलरी से। वो किसके हाथ में क्लब हो जाएगी? मिस्टर ए के हाथ में क्लब हो जाएगी, हाँ या हाँ, बराबर। कितनी क्लब होगी? 30,000 पर मंथ के हिसाब से 12 मंथ का मतलब 3,60,000। इसमें से स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा even if you are opting 115 BAC, even if you are opting 115 BAC standard deduction मिलना चाहिए। तो ये स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस किया, मिस्टर ए की इनकम में ऐड कर दिया 3,10,000 rupees. So 7 lakh plus 3,10,000, mister A की इनकम बन गई आपकी 10,10,000। एवरीबॉडी चेक कर लो।
Is that done? अच्छा जी, अब मिसेस ए का क्या होगा? देख मिसेस ए को दो तरीके की इनकम थी, एक सैलरी इनकम जो किसके साथ क्लब हो गई, मिस्टर ए के साथ क्लब हो गई। दूसरी इनकम कौन सी बची उसकी, अदर इनकम 4 लाख। तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं, since salary income is clubbed in the hands of husband, her Mrs A's other income will be her gross total income, that is 4 lakh rupees. Check करो, डन। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं हम लोग सर। ये तो क्या सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, transfer to spouse for inadequate consideration, again similar question, same similar question. Let's do question number 11। Husband wife को गिफ्ट देता है और इससे वाइफ काय में इन्वेस्ट करती है बेटा, बिजनेस में इन्वेस्ट करती है। वो वाले कंसेप्ट के ऊपर एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलो, Mister Rahul started a proprietary business with a capital of 6 lakh. He incurred a loss of 3 lakh. Business कब चालू हुआ था? 2022 के अंदर में। 6 लाख का कैपिटल था जिसमें से 3 का लॉस हो गया, मतलब नेट कैपिटल कितना बढ़ा एज ऑन 1/4/2023। भाई देख कैपिटल कितना था तेरा 6 लाख रुपीस, इसमें से लॉस माइनस कर दे तो तेरा कैपिटल रिड्यूस हो जाएगा। तो 1/4/2023 के टाइम पे तेरा कैपिटल कितना बचा बेटा, 3 लाख रुपीस तेरा कैपिटल बचा। याद रख, हस्बैंड अगर वाइफ को कोई गिफ्ट देता है और वाइफ उसको इन्वेस्ट करती है तो प्रोपोर्शनेट अमाउंट क्या होती है, हस्बैंड के हाथ में क्लब होती है। याद आ रहा है तुम्हारे को, राइट? हस्बैंड के हाथ में प्रोपोर्शनेट अमाउंट क्या की जाती है, क्लब की जाती है। सो 3 लाख का कैपिटल बचा, ठीक है। To overcome this financial position, wife Radha, a software engineer, gave a gift of rupees 7 lakh. भैया भगवान ऐसी पत्नी धरती पे सबको दे जो लॉस होने पे क्या दे, आपको पैसे निकाल के दे। तो यहाँ पे ने भी राधा ने क्या किया है, 7 लाख रुपए निकाल करके दिया है, which was immediately invested into business. और घर की लक्ष्मी ने अगर पैसा दिया है तो भाई साहब प्रॉफिट तो आना ही है। तो भैया he earned a profit of 5 lakh rupees. He earned a profit of 5 lakh rupees. तो फॉर्मूला क्या था आपको अगर याद हो तो हमारा फॉर्मूला था भैया Profit into gifted amount divided by total capital employed. याद आ रहा है तुम्हारे को? What is the profit they have earned? 5 lakh rupees into gifted amount कितना था वाइफ का? 7 lakh rupees divided by total capital employed 10. 7 lakh rupees जो गिफ्ट से आया प्लस 3 लाख रुपीज जो ओन कैपिटल था। यस और नो चेक कर लो। सो क्लबिंग कितना होना चाहिए, क्लबिंग कितना होना चाहिए? अपना कैलकुलेटर उठाओ, कैलकुलेटर उठा करके चेक करो सर क्लबिंग कितना होना चाहिए। 5 lakh into 7 lakh divided by 10 lakh. Sir clubbing होना चाहिए with respect to 3,50,000. Yes, clubbing कितना होना चाहिए? 3,50,000. तो capital as on 1/4/2003 3 lakh, 7 lakh आया, टोटल कैपिटल इन्वेस्टेड हो गया 10 lakh rupees. Yes, therefore income to be clubbed in the hands of Mrs Radha is three lakh fifty thousand, is three lakh fifty thousand. In case Radha give the said amount 7 lakh as bona fide loan, then clubbing provision would not be attracted. यही पैसा अगर लोन के फॉर्म में दिया रहा तो क्लबिंग प्रोविजन अट्रैक्ट होने वाली नहीं है। साथ साथ में provision of 56 to 10 is not applicable. Yes, क्योंकि ये क्या है, हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, तो गिफ्ट का प्रोविजन यहाँ पे एप्लीकेबल होने वाला नहीं है। Is that done? चलिए, इसके अलावा एक क्वेश्चन जो आप सॉल्व कर सकते हैं, पर यह आपको करना पड़ेगा मेरे को, क्योंकि आगे भी बढ़ना पड़ेगा आगे टॉपिक्स के साथ। एक क्वेश्चन जिसको आपने सॉल्व करना चाहिए वो है ये जो क्रॉस ट्रांसफर के ऊपर बेस्ड है। बाकी तो सिमिलर तरीके के क्वेश्चन है, आप आराम से बना लोगे। एक मुझे लगता है ये क्रॉस ट्रांसफर के ऊपर क्वेश्चन बेस्ड है, तो एक ये क्वेश्चन एग्जाम से पहले आप लोग जरूर देख के जाइएगा। इसमें से अच्छा क्वेश्चन है, क्रॉस ट्रांसफर पे बेस्ड है, ये कर लीजिएगा। तो चलिए सर, यहाँ आपका एक और टॉपिक खत्म होता है। चैप्टर का नाम क्या था बेटा? क्लबिंग। क्लबिंग का आपका एक और चैप्टर क्या होता है मालिक? ओवर होता है। देखते जाइए सर हम लोग क्या कर रहे हैं, एक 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 टॉपिक पकड़ के you know खत्म किए जा रहे हैं और बहुत अच्छे पेस पे चल रहे हैं। आप देखिए सर, क्लबिंग का भी हमने क्वेश्चन खत्म कर दिया। अगर मैं गलत नहीं हूं तो दिस इज 11th लेक्चर का पार्ट ए, राइट। अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखेंगे हम लोग बहुत सारा टाइम भी सेव कर रहे हैं और कंटेंट को भी बहुत ज्यादा कंप्लीट करे जा रहे हैं। अगर आपने ये वीडियोस एग्जाम से पहले मई 24 नवंबर 24 के एग्जाम से पहले दो बार भी उठा करके कर लिया ना साहब, आपका आराम से कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि आप देखो नंबर ऑफ क्वेश्चन भी हम लोग साथ साथ में सॉल्व करे जा रहे हैं, तो आराम से कंप्लीट हो जाता। देखिए दसवां या ग्यारहवां के अंदर में हम लोगों ने basic income tax authority, return of income, दो बड़े चैप्टर कैपिटल गेन, आईएफओएस भी कंप्लीट कर लिया, एग्रीकल्चर क्लबिंग, खैर ये तो छोटे थे, Taxation of buyback, taxation of liquidation, इतने चैप्टर हम लोगों ने क्या कर लिए सर, खत्म कर लिए हैं। यस और नो। अभी हमारे कुछ कैपिटल गेन के क्वेश्चन जिसको मैं टोटल इनकम के साथ मर्ज करूँगा, that is business and capital gain वाले पॉइंट के साथ मर्ज करूँगा, वो आपको और मजा देंगे, वो आपको you know और बेनिफिट क्रिएट करेंगे। यहाँ पे अब हमारा टॉपिक खत्म होता है सर। अब हमने कौन सी सीरीज चालू करनी चाहिए? अब मुझे ऐसा लगता है हमने कुछ थियोरी टॉपिक उठाने चाहिए, क्योंकि हमने कैपिटल गेन आईएफओएस वाले प्रैक्टिकल टॉपिक उठा लिए, राइट। और मैं अगर डायरेक्टली पीजीबीपी में जाऊँगा तो ये यहाँ पे सही नहीं है। मैं चाहता हूं अब हम कुछ थियोरी टॉपिक उठा लें यहां से, ताकि क्या हो आपको बड़े टॉपिक भी हो जाए और साथ-साथ में मजा भी आ जाए। तो मैं चालू करने जा रहा हूं Assessment की सीरीज, मैं चालू करने जा रहा हूं Assessment की सीरीज, और इस पूरे प्रोसेस में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर पे लेके जाऊंगा Assessment प्रोसीजर। अब Assessment प्रोसीजर के साथ साथ Assessment procedure, appeal, rectification, revision, search and seizure, ये सब एक साथ लग के आने वाले टॉपिक है। तो इसके आगे मैं पूरी Assessment की सीरीज चालू कर रहा हूं, और अभी आपके जो, जो नवंबर 23 का एग्जाम क्लियर नहीं कर पाए होंगे, ये सर बहुत बेस्ट टाइम है, आप प्लीज उन लोग को बोलो, अगर आपको भी इसका फायदा मिल रहा है तो भारत के हर बच्चे तक के हमारे इस अभियान को पहुंचाओ, क्योंकि मई 24 के लिए उस बच्चे को एक्स्ट्रा फीस नहीं देनी चाहिए, नवंबर 24 के लिए उसने नहीं देनी चाहिए, तो उस बच्चे तक के आपको ये जरूर पहुंचाना है, क्योंकि उसका न्यू सिलेबस का नया अटेम्प्ट है। तो चालू करेंगे सर नेक्स्ट टॉपिक के साथ Assessment प्रोसीजर। चलो सर, अब अगर, अगर आप ध्यान देंगे तो हम लोग चालू करने वाले हैं next topic Assessment procedure. Assessment procedure अगर देखा जाए बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है, right. Exam point of view से मैं आपको बता दूं और amendment क्या हुआ है वो भी बता दूं मैं आपको, ठीक है। देखिए रिसेंट टाइम्स के अंदर में, अ, you know Assessment प्रोसीजर के अंदर में बहुत सारे चेंजेस आए हैं और आपके मई 24 नवंबर 24 के लिए मुझे लगता है ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन सकता है। अगर टॉपिक देखा जाए तो कितने मार्क्स के लिए आ सकता है, मुझे ऐसा लगता है कि ये टॉपिक लगभग 6 से लेकर 10 मार्क के बीच में कहीं पे भी रेंज कर सकता है। मल्टीपल क्वेश्चन इससे फॉर्म होते हैं, तो 6 से मार्क के बीच में, 6 से 10 मार्क के बीच में मई 24 नवंबर 24 के लिए मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं कि शायद ये आ सकता है। यस और नो? अच्छा जी, अब ये Assessment प्रोसीजर जो है इसका इंटरलिंकिंग वापस से मैं आपको जोड़ता हूं किसके साथ, income tax अथॉरिटी के साथ। तो सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज एक बार income tax अथॉरिटी के बुक पे है, देखिए हम लोग कहाँ थे, हम कहाँ हैं और कहाँ जाएँगे। आओ एक बार आपको याद होगा हम लोगों ने income tax अथॉरिटी चालू किया था और यहाँ से मैंने आपसे कहा था कि भैया 10 टॉपिक इंटरलिंक्ड है, तो बस ये चार्ट में आपको वापस आना है और 10 बार मैं आपको ये चार्ट के अंदर में अब आने बोलूँगा। यस, पूरे थियरी टॉपिक है, जैसे Assessment हो गया, अपील हो गया, रिवीजन हो गया, रेक्टिफिकेशन हो गया, ये पूरे थियरी टॉपिक है जो बिल्कुल लाइन से चलेंगे, एक के पीछे एक के पीछे एक लाइन से चलने वाले टॉपिक है, राइट। तो आइए जरा देखते हैं। सबसे पहले होता क्या है, असेसी सबसे पहले अपनी इनकम असेस करता है सभी हेड के अंदर में, यस, और वो क्या करता है, रिटर्न भरता है। तो रिटर्न वाला टॉपिक तो हमारा डन हो गया। रिटर्न भरने के बाद क्या होता है, ये रिटर्न कहाँ जाता है बेटा, income tax डिपार्टमेंट में जाता है, राइट। ये ये कहाँ जाता है रिटर्न, income tax डिपार्टमेंट में जाता है। तो चलिए यहीं से अब हमारे आगे के टॉपिक की शुरुआत हो रही है और आगे के कौन से सेक्शन किसके बाद पढ़ने हैं ये आपको तभी पता चलेगा जब आप इस चीज को बहुत अच्छे से देखेंगे। जैसे ही आपका रिटर्न जाता है, लेट अस अंडरस्टैंड हम कौन कौन से रिटर्न भरते हैं। बेसिकली हम तीन रिटर्न भरते हैं। पहला income tax रिटर्न, दूसरा जो हम भरते हैं वो है टीडीएस टीसीएस रिटर्न, और तीसरा जो हम लोग भरते हैं वो कौन सा, एवरीबॉडी, यस, टीसीएस का रिटर्न हम लोग सबमिट करते हैं। तो मेनली तीन तरह के रिटर्न भरते हैं, एक income tax रिटर्न, दूसरा टीडीएस एंड टीसीएस रिटर्न। जो आपका income tax रिटर्न होता है ना, वो कहाँ जाता है सर, ट्रेसेस के अंदर में जाता है, राइट। नहीं, मैंने आपको याद करो बताया था, जो आपका टीडीएस टीसीएस वाला रिटर्न होता है वो ट्रेसेस के अंदर में जाता है, यस। तो आपका जो टीडीएस टीसीएस वाले रिटर्न है वो ट्रेसेस के अंदर में जाएँगे, that is TDS reconciliation analysis and correction enabling system. और यही जो आपके income tax रिटर्न है वो कहाँ आएँगे sir, CASS, that is computer aided scrutiny software, that is computer aided scrutiny software के अंदर में आएँगे। अब क्या होता है, जितने भी रिटर्न आते हैं ये 100% रिटर्न क्या होते हैं, प्रोसेस होते हैं, और इसको कहा जाता है समरी असेसमेंट कॉल्ड एज 143.1। तो 143.1 क्या होता है, एक समरी असेसमेंट होता है। अब आप नॉर्मल रिटर्न भरो, आप टीडीएस रिटर्न भरो, आप टीसीएस रिटर्न भरो, ये तीनों भी रिटर्न मैंडेटरीली प्रोसेस होंगे। ये तीनों भी रिटर्न क्या होंगे, मैंडेटरीली प्रोसेस किए जाते हैं। अब प्रोसेस करने के बाद देखिए income tax डिपार्टमेंट ने अपना एक सॉफ्टवेयर बनाया है, बात समझिएगा। income tax डिपार्टमेंट ने अपना एक सॉफ्टवेयर बनाया है। ये सॉफ्टवेयर में कुछ कुछ चीजें क्या है, पैरामीटर्स दे रखे हैं, जिससे रिस्पेक्टिव ऑफिसर को क्या जाता है, हिंट जाता है कि भैया आप इन के असेसमेंट ओपन कर सकते हैं। तो हर बार सीबीडीटी क्या करती है, एक रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी बनाती है और इन स्ट्रैटेजी को हर साल क्या करती जाती है, चेंज करती जाती है। This strategy is internal to department, इसीलिए आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। पर इनके अपने पैरामीटर लगाए होते हैं कि भैया लेट से vijay sarda नाम का एक असेसी है, अगर इसका सेल्स एक्स परसेंट से ऊपर जंप कर जाए तो आप हिंट दे देना, अगर इनका प्रॉफिट एक्स परसेंट के ऊपर चले जाए तो आप हिंट दे देना, अगर इनके पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर एक्स के ऊपर चले जाए तो आप हिंट दे देना। तो ऐसे मल्टीपल फैक्टर को कंसीडर करके क्या करता है सिस्टम, आपको हिंट देता है। आप जानते हैं हम लोगों ने income tax अथॉरिटी नाम का चैप्टर कंप्लीट किया हुआ है। उस चैप्टर के अंदर में हम लोगों ने देखा था that it is only and solely the right of income tax authority only कि वो कौन सा असेसमेंट करेंगे और असेसमेंट किस मैनर में करेंगे। मतलब कोई भी केस को असेसमेंट में लेना है या नहीं लेना, ये प्योरली किसका गेम है बेटा, ये प्योरली एओ का गेम है। अब देखिए सिचुएशन को थोड़ा और समझिए। वी ऑल नो 2019 के बाद आ चुका है बेटा ई असेसमेंट, यानी अब एओ पहले क्या होता था, जुरिस्डिक्शन बेस्ड होता था, याद है आपको सेक्शन 120 हम लोगों ने देखा था।
पहले जुरिस्डिक्शन बेस होता था, राइट। अगर विजय लेट से पुणे के एक एक्स एरिया के अंदर में रह रहा है तो उस एरिया के ऊपर जिस ऑफिसर का जुरिस्डिक्शन है वही उसका Assessment कर पाता था। लेकिन 2019 से जब से ई Assessment आया है, ये पूरा का पूरा Assessment किसके पास चले गया? एनईएसी के पास चले गया। ये पूरा का पूरा Assessment किसके पास चले गया सर? एनईएसी के पास चले गया। और अब आसाम में बैठा हुआ कोई एओ भी मेरा केस ओपन कर सकता है, दिल्ली में बैठा एओ भी मेरा केस ओपन कर सकता है, you know Pune में बैठा केस भी ओपन कर सकता है, चेन्नई में बैठा हुआ केस भी ओपन कर सकता है, कहीं से भी सर, लक्षद्वीप में बैठा हुआ बंदा भी मेरा केस क्या कर सकता है? ओपन कर सकता है। यस और नो? तो पॉइंट नंबर एक, Assessment अब कौन हैंडल करता है सर? एनईएसी। तो अब ये किसका डिसीजन होगा सर? डिपार्टमेंट का डिसीजन होगा, कौन सा केस ओपन करना है, कौन सा केस ओपन नहीं करना। अब यहां से दो बात होगी, जरा समरी Assessment देखिएगा। जैसे आपका रिटर्न गया, सारे रिटर्न समरी Assessment में पहुंचे। समरी Assessment में पहुंचने के बाद क्या होगा? It is the department who will do कि Assessment करना है या नहीं करना। अगर Assessment नहीं करना तो मैटर वहीं का वहीं खत्म हो गया पूरा का पूरा। अगर Assessment करना ही नहीं है तो मैटर वहीं का वहीं खत्म हो गया पूरा का पूरा। लेकिन अगर Assessment करना है तो आप सोच करके देखिए क्या होगा। आपने जो रिटर्न भरा, आप सभी लोग ने ऑलरेडी आर्टिकलशिप करी हुई होगी, तो आप लोगों ने ये जरूर देखा होगा कि return is a summarise statement, return is a summarise statement. उसके अंदर में सिर्फ और सिर्फ क्या कवर होता है बेटा? समरी कवर होता है। उसके अंदर में सिर्फ क्या कवर होता है बेटा? समरी कवर होता है। तो आप सोच करके देखिए क्या होगा। उन्होंने आपको एक समरी दी, लेकिन एओ को तो चेक करना है what was expected out of a law and what you have done. सीधी सी बात है कि नहीं? उनको तो ये चेक करना है ना भैया लॉ में क्या एक्सपेक्टेड था और तुमने क्या किया। सीधे शब्दों में उनको करना है एक ऑडिट, बराबर है। अब इसके लिए क्या लगेंगे डॉक्यूमेंट, क्योंकि तुमने तो रिटर्न के अंदर में सिर्फ पीजीबीपी लिखा होगा। आप सभी लोगों ने आर्टिकलशिप करी हुई है, बोलो बेटा आप क्या पीजीबीपी पूरा कंप्यूटेशन देते हो वहां पे? नहीं, आप सीधा पीजीबीपी का फाइनल अमाउंट लेते हो, कंप्यूटेशन तो आप अपने पास रखते हो एक्सेल फॉर्म के अंदर में। तो अब क्या होगा मालिक, अब आप क्या करोगे, अब आप सीधे सीधे you know AO कौन करेगा, अब इंफॉर्मेशन मंगाएगा। एओ क्या करेगा, अब इंफॉर्मेशन मंगाएगा। अब देखिए एओ दो तरीके के काम करता है। पहला, कुछ लोगों से उसको इंफॉर्मेशन चाहिए जिन जिन लोगों ने क्या नहीं किया है, इंफॉर्मेशन नहीं दी है, क्योंकि एओ अब डिटेल्ड चेकिंग करना चाहता है। इस डिटेल्ड चेकिंग को ही क्या कहा जाता है, Assessment कहा जाता है। इस डिटेल्ड चेकिंग को ही क्या कहा जाता है, Assessment कहा जाता है, बराबर है। यानी समरी Assessment होने के बाद एओ को क्या चाहिए, इंफॉर्मेशन चाहिए। ये इंफॉर्मेशन वो मंगा सकता है सेक्शन 142(1 के तहत। पूरा इंटरलिंकिंग से पढ़ो और पूरा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट से पढ़ा रहा हूं, सिर्फ सेक्शन नहीं पढ़ाऊंगा, पूरा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट से पढ़ाऊंगा। मोहब्बत हो जाएगी Assessment से। अगर तुमने इसके पहले कभी भी मेरे साथ नहीं पढ़ा है तो सर तुम्हें Assessment से मोहब्बत हो जाएगी। तुम ये चैप्टर अगर ऑप्शन में छोड़ के जाते थे, अब ये छोड़ के नहीं जाओगे, तुम बिंदास पढ़ के जाओगे और चार लोगों को सिखाओगे वो अलग। तो जरा ध्यान से सुनना। आपने रिटर्न भरा, रिटर्न डिपार्टमेंट में गया, डिपार्टमेंट के अंदर में मैंडेटरीली क्या होगा, समरी Assessment होगा। ये समरी Assessment करने के बाद एओ डिसाइड करेगा Assessment करना है या नहीं करना है। अगर उसको Assessment करना है, ध्यान से सुनना, अगर उसको Assessment करना है तो क्या करना होगा बेटा, अगर उसको असेसमेंट करना है तो इंफॉर्मेशन चाहिए। ये इंफॉर्मेशन वो कहां से मंगाता है? 142(1 के तहत वो इंफॉर्मेशन मंगाता है। अब 142(1 के तहत जैसे उसका इंफॉर्मेशन आया, बात समझना बेटा, 142(1 के तहत जैसी उनका इंफॉर्मेशन आया, यहां से दो बात होंगी। पॉइंट नंबर वन, ये इंफॉर्मेशन समझ में आई। पॉइंट नंबर टू, ये इंफॉर्मेशन समझ में नहीं आई। दो बातें हो सकती है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि हो सकता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स आपने अच्छे से मेंटेन नहीं करके रखा होगा, जो आपने मेंटेन किया होगा वो डिपार्टमेंट को समझ में नहीं आ रहा होगा, बहुत सारी पॉसिबिलिटी बन सकती है ना, राइट। अभी देखिए पहले तो ऐसा होता था कि आपने जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन किए हैं वो मराठी में मेंटेन किए हुए हैं, यस और no. Books of accounts maintain करने के लिए कोई स्पेसिफिक लैंग्वेज तो है नहीं, तो आपने जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन किए हैं वो मराठी में मेंटेन किए हैं, जबकि एओ जो है वो दूसरे स्टेट का है, तो ऐसे केस में हो सकता है उसको समझ में ना आए। अगर उसको बुक्स ऑफ अकाउंट समझ में नहीं आ रहे हैं तो ऐसे केस में उसके पास दो पावर है। एक, वो क्या कर सकता है, ऑडिट करवा सकता है, राइट, या फिर कई जगह पे उसको बाकी जगह पे कहीं प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कुछ चीजों के वैल्यूएशन रिलेटेड प्रॉब्लम है। अब आपको कौन बताए सर, आप तो खुद आर्टिकलशिप करे हुए हो। बचपन जब था तब हम समझते थे कि भैया you know suspense account बनता है, बड़े होके पता चलता है सस्पेंस अकाउंट कुछ नहीं होता, क्लोजिंग स्टॉक ही वो चीज होती है जो सस्पेंस अकाउंट होता है। हाँ या ना? इस बात पे वीडियो पे लाइक चाहिए, बात समझ लेना। तो बचपन में होता था कि भैया सस्पेंस अकाउंट होता है, जब बड़े हुए तो पता चला कि भैया क्लोजिंग स्टॉक ही सस्पेंस अकाउंट होता है। तो कई बार वैल्यूएशन को रिलेटेड इशू आ जाता है, तो वो आ जाता है हमारे सर वैल्यूएशन ऑफिसर के पास। तो जैसे आपने रिटर्न भरा, अगर उसको कुछ नहीं समझ में आ रहा, यहाँ असेसमेंट में एओ के पास दो पावर है, या तो वो ऑडिट करवा सकता है, ऑडिट ना करवाए कुछ चीजों का वैल्यूएशन करवाना चाहता है तो वो वैल्यूएशन भी करवा सकता है। Are you getting the point? ये सब कुछ होने के बाद, इधर से देखिए एक एरो ऊपर जा रहा है, ये सब कुछ होने के बाद क्या होता है सर, रेगुलर असेसमेंट। या अगर उसको अकाउंट्स आपके समझ में आ गए तो इस असेसमेंट को कहा जाता है बेटा रेगुलर असेसमेंट। इस असेसमेंट को क्या कहा जाता है बेटा, रेगुलर असेसमेंट। यस, कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं जिनने पहले बहुत अच्छे से you know assessment नहीं पढ़ा। बेटा इसी को ही आपका स्क्रूटनी असेसमेंट भी कहा जाता है, इसी को ही आपका स्क्रूटनी असेसमेंट भी कहा जाता है, राइट। तो एकदम लॉजिकली समझना, आप रिटर्न भरते हो, रिटर्न देखो जब तुम इंटर में थे तब तक तुम क्या भरते थे, रिटर्न भरा है। रिटर्न भरने के बाद क्या होता है, ये पूरा का पूरा फाइनल का चैप्टर है। रिटर्न भरने के बाद वो कहां जाता है, come on revise again, summary assessment के लिए जाता है। समरी असेसमेंट के बाद एओ उससे इंफॉर्मेशन मंगाएगा, इंफॉर्मेशन नहीं समझ में आई, ऑडिट या वैल्यूएशन ऑफिसर का यूज करेगा, समझ में आ गई तो वो रेगुलर असेसमेंट करेगा। अब ये स्क्रूटनी असेसमेंट और रेगुलर असेसमेंट में आखिर होता क्या है, मोटे मोटे तौर पर समझना। ये स्क्रूटनी असेसमेंट और रेगुलर असेसमेंट के अंदर में होता ही है सर कि एओ चेक करता है कि आपकी इनकम कैसे कंप्यूट होनी चाहिए थी, जितने एक्सपेंसेस आपने क्लेम किए हैं वो आपको अलाउ है या नहीं है। मोटे मोटे तौर पे तीन चीजें चेक होती है। पहला, आपने इनकम किसी तरीके से अंडरस्टेट तो नहीं करी, इनकम is not understated. दूसरा वो चेक करता है लॉस इज नॉट ओवरस्टेटेड। अगर आपने रिटर्न में लॉस क्लेम किया है तो वो सारी चीजें चेक करेगा कि भैया लॉस ओवरस्टेट तो नहीं कर दिया तुम लोगों ने। और तीसरा, tax is not underpaid, किसी भी तरीके से आपने जो tax पे किया है वो अंडरस्टेट तो नहीं किया है। और आपकी टोटल इनकम, टोटल लॉस या अमाउंट रिफंडेबल वो निकालेगा। मतलब some you know scrutiny assessment के अंदर में तीन आउटपुट पॉसिबल है। एक, आपका tax पेबल निकल सकता है।
दूसरा आपका लॉस असेसेबल निकल सकता है। तीसरा क्या हो सकता है सर? तीसरा हो सकता है कि आपका कोई अमाउंट ड्यू निकल जाए। अब आप सोच के देखिए, ये तो हम तब की बात कर रहे हैं जब हम बहुत प्यार से, मतलब असेसी रिटर्न भर रहा है, रिटर्न भरने के बाद उसका समरी असेसमेंट हो रहा है, समरी असेसमेंट होने के बाद you know department उससे इंफॉर्मेशन मंगा रही, वो इंफॉर्मेशन दे भी रहा है, तब जाके प्यार से 143 आई लव you, प्यार से 143 हो रहा है। ये तो तब की बात हुई ना सर जब प्यार है, आप बात समझिएगा। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि बंदा रिटर्न ही ना भरे, पॉसिबिलिटी है ना, ऐसा हो सकता है ना, पिछले सालों से वो रिटर्न भर रहा है, इस साल उसने रिटर्न ही नहीं भरा। सपोज अगर उसने रिटर्न नहीं भरा तो डिपार्टमेंट क्या करता है? सपोज अगर उसने रिटर्न नहीं भरा तो सेक्शन 142 के अंदर में एक और पावर है कि वो उससे रिटर्न भी भरवा सकता है। अब एओ ऐसा रिटर्न भरवाएगा क्यों? उसके पीछे एक लॉजिकल सीक्वेंस मैं आपको बताता हूँ। एओ ऐसा you know कुछ करवाएगा ही क्यों, वो क्यों करवाना चाहिए ऐसा कुछ? मैं आपको एक बहुत लॉजिकल सीक्वेंस बताता हूँ। देखिए ऐसा होता है कि पिछले दो सालों से you know CBDT है ना एक पर्टिकुलर असेसी के अगेंस्ट में रेड फ्लैग दे रहा था कि इसका असेसमेंट करो, असेसमेंट करो, पर एओ बिजी था दूसरे असेसमेंट के अंदर में, तो ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा था कि उस पर्टिकुलर व्यक्ति का क्या कर दे, असेसमेंट कर दे। तो ऐसे केस में एओ इस साल वेट कर रहा था कि ये रिटर्न भरे और मैं इसका केस असेसमेंट के लिए उठाऊं, लेकिन उसने रिटर्न ही नहीं भरा। तो ऐसे केस में एओ क्या करता है, रिटर्न भरवाता है उससे 142(1 के अंदर में। तो 142(1 को दो चीजों के लिए यूज किया जाता है। 142(1) 1 कुछ लोगों से रिटर्न भरवाया जाता है। अगर आप चार्ट ध्यान से देखेंगे, अगर उसने रिटर्न फाइल नहीं किया, एओ उससे क्या करवा सकता है, रिटर्न भरवा सकता है। अगर उसने रिटर्न भरा है तो हमें सिर्फ इंफॉर्मेशन चाहिए, तो 142(1) 2 किसके लिए आती है बेटा, इंफॉर्मेशन के लिए आती है, उससे इंफॉर्मेशन भी कॉल की जा सकती है, बराबर है। अगर उसने प्यार से कोऑपरेट किया 143, अगर उसने रिटर्न नहीं भरा और मान लो एओ ने भी उससे रिटर्न नहीं भरवाया, पर बाद में कभी एओ पकड़ लेता है, दूसरा असेसमेंट होता है यहाँ पे सर बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। दूसरा असेसमेंट होता है सर यहाँ पे best judgement assessment. Yes और नो? तो अब दिमाग में एक बात फिट कर लो, असेसमेंट कितने प्रकार की है सर? दो प्रकार की। असेसमेंट धरती पे कितने प्रकार की है? दो ही प्रकार की है। एक, अगर सारे कंप्लायंसेस कर रहे हैं आप, पूरा income tax डिपार्टमेंट को कोऑपरेट कर रहे हैं, assessment will be regular assessment, scrutiny assessment. अगर आपने कंप्लायंस नहीं किया तो फिर ये हो जाता है बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। फिर ये क्या हो जाता है बेटा? बेस्ट जजमेंट असेसमेंट, यानी प्यार से मांगोगे तो ठीक है, नहीं तो तुम्हारी बजा देंगे। प्यार से मानोगे तो ठीक है, नहीं तो तुम्हारी क्या कर देंगे, बजा देंगे, बराबर है। अब ये दोनों करने का ऑब्जेक्टिव क्या है? आपका टैक्स पेबल या रिफंड ड्यू कंप्यूट करना, यानी एओ ये दोनों असेसमेंट करने के बाद क्या निकालेगा, ऑर्डर निकालेगा। ये दोनों चीजें करने के बाद वो क्या निकालेगा बेटा, ऑर्डर निकालेगा, राइट। आपका अमाउंट पेएबल का या तो रिफंड ड्यू का, अमाउंट पेएबल का या रिफंड ड्यू का आपको ऑर्डर निकालेगा, से यस, राइट।
अच्छा जी, इसके बाद हम लोग क्या करते हैं जरा देखिएगा। ऑफिसेज में आपने हमेशा देखा होगा, अगर income tax डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस आता है ना, हमारे बॉसेस खुद कहते हैं कि भाई तू एक काम कर, तू इसको पे कर और काम खत्म कर, मतलब इसके पीछे जबरदस्ती पड़ मत, डिपार्टमेंट ने जो निकाला है नहीं तो वो और दो चार साल के केसेस ओपन कर देगा, एक काम कर, पे कर, खत्म कर। तो मैक्सिमम केसेस में क्या होता है, जब भी ऑर्डर आता है आप उसको एक्सेप्ट करते हो, पे करते हो। जैसे ही आपने पे किया Assessment ऊपर, डिपार्टमेंट जो इनकम चाहता था आपने उतनी इनकम शो कर दिया, आपने उतना tax पे कर दिया, पूरा विषय खत्म, everything sorted, gone, done, yes और नो। दूसरा, हो सकता है कुछ एक्सपेंसेस आपने डिडक्शन बोल करके क्लेम किए, पर एओ बोलता है मैं इसका डिडक्शन दूंगा ही नहीं, and it was a huge expenditure, and it was a huge expenditure. तो आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार अब मैंने क्या करना चाहिए, अब मैंने, अ, you know case डालना चाहिए, मैंने हायर अथॉरिटीज के पास जाना चाहिए। तो अगर आपको एओ का ऑर्डर पसंद नहीं आया, आप बोलोगे अ र र। चलो वापस से पूरा भारत मेरे साथ बोलेगा, अगर एओ का ऑर्डर पसंद नहीं आया तो आप क्या बोलोगे, अ र र। क्या बोलोगे बेटा, बोलो जल्दी से, अ र र। अब आप ये पूछोगे कि सर ये अ र र क्या होता है? भाई साहब अ र र तीन ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म है। अगर एओ ने जो Assessment ऑर्डर पास किया 143 या 144 के अंदर में, आपको ये ऑर्डर बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, सर डरने की कोई बात नहीं है, नहीं पसंद आ रहा आप जाओ किसके पास, अ र र करने के लिए। अ मतलब अपील कर सकते हो आप हायर अथॉरिटीज के पास कि सर आपके लोअर अथॉरिटी ने जो ऑर्डर पास किया है ये मुझे पसंद नहीं आ रहा, I don't like this particular order, change it. दूसरा हो सकता है रेक्टिफिकेशन। देखिए ऑर्डर जो पास कर रहा है वो भी कौन है सर, ह्यूमन ही है। भैया ऑर्डर जो पास कर रहा है वो भी कौन है, ह्यूमन ही है। तो वो क्या करेगा सर, रेक्टिफिकेशन ऑर्डर पास कर देगा, रेक्टिफिकेशन ऑर्डर डाल देगा। तीसरा हो सकता है रिवीजन। आप हायर अथॉरिटीज के पास जाते हो और हायर अथॉरिटीज के पास जाकर के बोलते हो कि सर मैंने क्या करना है, रिवीजन करना है, मैंने क्या करना है, रिवीजन करना है। यस, अच्छा जी, राइट। चलो आपने रिटर्न भरा, फिर से रिवाइज करवा रहा हूं, एक बार बस इस सीक्वेंस को लर्न कर लोगे ना सर, मोहब्बत हो जाएगी। मैं आपको बोल रहा हूं, आप मेरे को पर्सनली मैसेज करोगे कि बोलेगे सर vijay sir क्या सिखाया है। सर रिटर्न भरा, रिटर्न भरने के बाद समरी Assessment में गया, समरी Assessment होने के बाद एओ डिसाइड करेगा Assessment करना है नहीं करना है। अगर Assessment करना है वो इन्फॉर्मेशन मंगाएगा, कुछ लोगों से रिटर्न भरवाएगा, प्लस उनकी इन्फॉर्मेशन भी मंगाएगा। प्यार से मान गए रेगुलर Assessment करेगा, नहीं माने जबरदस्ती में बेस्ट जजमेंट Assessment कर देगा। Assessment करने के बाद ऑर्डर पास करेगा, ऑर्डर पास करके एक्सेप्टेड है तो पे करो, काम खत्म करो। अगर आपको ऑर्डर पसंद नहीं आ रहा तो आप अ र र करो, क्या करो, अ र र करो, that is appeal, revision और रेक्टिफिकेशन करो, बराबर है। इन फ्यूचर जब आप आगे जाओगे, इन फ्यूचर जब आप क्या करोगे बेटा, आगे जाओगे, राइट। इन फ्यूचर जब आप आगे जाओगे, हो सकता है डिपार्टमेंट को आपके खिलाफ कुछ मिले या डिपार्टमेंट को आपके खिलाफ कुछ भी ना मिले, बराबर है। अगर डिपार्टमेंट को फ्यूचर में एक साल बाद, अब जनरली ऐसा कोई लिखित रूल नहीं है, पर जनरली जब तक अस-, अब जब असेसमेंट हो जाता है तो उसके बाद दो तीन साल तक के सेम असेसी का केस ओपन नहीं किया जाता, अनलेस एंड अनटिल सिस्टम बार बार ही रेड फ्लैग दिखा रहा है हर साल में। Are you getting the point? हर साल सिस्टम अगर रेड फ्लैग दिखा रहा है तब तो बात अलग है, अदरवाइज क्या करते हो आप, बार बार उन चीजों को ओपन नहीं करते। सो, अगर मान लीजिए डिपार्टमेंट को फ्यूचर में भी चल के इसके खिलाफ कुछ नहीं मिला तो यहाँ पे आपका पूरा असेसमेंट ओवर हो जाता है। आप जो दे रहे हो डिपार्टमेंट एक्सेप्ट कर रहा है, विषय खत्म। आप जो दे रहे हो डिपार्टमेंट एक्सेप्ट कर रहा है, विषय खत्म। लेकिन अगर फ्यूचर में डिपार्टमेंट को आपके खिलाफ कुछ मिल गया तो डिपार्टमेंट ये चेक करेगा कि इज इट समथिंग बिग और is it something small, is it something big और इज इट समथिंग स्मॉल। अगर ये बहुत बिग है तो डिपार्टमेंट रेड पे जा सकता है, that is search and seizure पे जा सकता है। सर्च एंड सीजर को ही हम क्या कहते हैं, रेड कहते हैं। सर्च एंड सीजर को ही हम लोग क्या कहते हैं सर, रेड कहते हैं, राइट। और अगर कुछ यू नो स्मॉल ही है तो इस केस में रीअसेसमेंट होता है। इस केस में क्या होता है सर, रीअसेसमेंट होता है अंडर सेक्शन 147। मतलब अगर पहले असेसमेंट हो चुका होगा, या मान लो पहले असेसमेंट नहीं भी हुआ है, या मान लो पहले असेसमेंट नहीं भी हुआ है और अब एओ के ध्यान में ये इनकम आ गई है, तो क्या हो जाता है, रीअसेसमेंट हो जाता है। और रीअसेसमेंट होने के बाद आपके अगेन वही सर्कल वापस चालू हो जाता है। पे है, पे कर, पूरा असेसमेंट खत्म कर, इशू है, अ र र कर दे। Are you getting the point? चलो लास्ट टाइम हम लोग एक बार इसको फिर से देखते हैं। असेसी ने अपनी सेल्फ असेस करी इनकम को, सेल्फ असेस करने के बाद वो क्या करेगा, रिटर्न भरेगा। रिटर्न कहाँ जाएगा सर, income tax डिपार्टमेंट में जाएगा। इसका क्या होगा, मैंडेटरी समरी असेसमेंट होगा। समरी असेसमेंट होने के बाद आप क्या करोगे सर, इंफॉर्मेशन मंगाओगे। इंफॉर्मेशन समझ में आई नहीं आई, समझ में आई रेगुलर असेसमेंट कर दो, नहीं समझ में आई आपके हाथ में दो पावर है, ऑडिट करवाओ या तो फिर क्या करवाओ, वैल्यूएशन ऑफिसर से वैल्यू करवाओ। प्यार से मान गए 143, नहीं मान रहे, इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे, एओ आपकी बजा देगा। ऑर्डर निकला, एओ को, एओ ने ऑर्डर निकाला, आपको पसंद आया, असेसी को पसंद आया, पे कर, खत्म कर, असेसमेंट ओवर। अगर असेसी को पसंद नहीं आया, अगर असेसी को पसंद नहीं आया तो तीन ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म अवेलेबल है, अपील, रिवीजन, रेक्टिफिकेशन। इसीलिए आप देखिए कभी भी ये चैप्टर इसी तरीके से चलेंगे, असेसमेंट होगा, असेसमेंट के बाद अपील होगा, रिविजन होगा, रेक्टिफिकेशन होगा, और फ्यूचर में जाकर के अगर कुछ असेसी के खिलाफ बड़ा मिल गया तो रेड भी हो सकती है। And hence I said you, ये चारों पांचों टॉपिक जो है ये एक साथ पढ़ने पड़ेंगे तो आपको पूरा सीक्वेंस में मजा आएगा, पूरा एक साथ पढ़ने में मजा आएगा। Are you getting the point मालिक? चलिए इस चार्ट को मैं फिर से पढ़ाने लाऊँगा। अभी हम चलते हैं हमारे आज के टॉपिक के ऊपर, दैट इज असेसमेंट प्रोसीजर।
बराबर है। चैप्टर नंबर फोर दिखेगा आपकी फास्ट ट्रैक बुक के अंदर में। और भाई साहब जितने बच्चे you know नवंबर 23 या दिसंबर 23 एज द केस में भी सफल नहीं हो पाए हैं, प्लीज आप सब लोग उनको इस अभियान से जोड़े, उनको बोलना कि भैया कहीं उसको पैसे देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ आ जाए और बस फटाफट पढ़ के अपना एग्जाम क्लियर कर ले। यस और नो सर? इतना सपोर्ट मैं पूरे भारत से मांगना चाहूंगा कि सर आप जितना ज्यादा इन वीडियोस को लाइक करेंगे या जितने ज्यादा Telegram ग्रुप, लाइब्रेरीज या अपने फ्रेंड ग्रुप में इसको सेंड करेंगे तो सर ये आ, उनके लिए भी अच्छा होगा और सर हमारे लिए भी अच्छा होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे असेसमेंट प्रोसीजर। हर बार की तरह जैसा कि मैंने कहा आपको कि सर ये दस मार्क तक का मैक्सिमम रेंज रखता है, दस मार्क तक के इसको कभी भी पूछा जा सकता है। हर अटेम्प्ट के अंदर में, हर अटेम्प्ट के अंदर में एटलीस्ट एक बार तो भी आपको क्या होता है, हर अटेम्प्ट के अंदर में एक या दो क्वेश्चन तो इससे आता ही आता है। अब कौन कौन से सेक्शन इसमें इंपॉर्टेंट है और कहां कहां amendment है, राइट। इधर आइए, सबसे पहले 143 वन के अंदर में भी amendment है तो ये इंपॉर्टेंट है। 143 थ्री काम की चीज है, राइट। इसके बाद में 144 काम की चीज है सर, 142 टू ए स्पेशल ऑडिट काम की चीज है सर। उसके बाद में ये 147 की पूरी सीरीज, ये 147 की पूरी सीरीज है, ये काम की है। एंड दैट्स इट. इतनी चीजें आपकी काम की है। एक बार चेक कर लीजिए। एक छोटे से मोटिवेशन के साथ चालू करूंगा, जरा ध्यान से सुनिएगा। If not me then who, not now then when. एक बात समझिए, देखिए हमारा कई बार फेल का रिजल्ट आ जाता है। देखिए फेल का रिजल्ट मेरा खुद का आया है, इसका मतलब ये नहीं है कि भैया हम सक्सेसफुल हैं या हम सक्सेसफुल नहीं है। यस, हम बिल्कुल सक्सेसफुल होंगे। एक फेल या पास का रिजल्ट आपकी जिंदगी डिसाइड नहीं कर सकता, ये हमेशा याद रखिएगा। एक पास या फेल का रिजल्ट आपकी जिंदगी डिटरमाइन नहीं कर सकता। आप कितनी मेहनत करना चाहते हैं, आप कितना ज्यादा अपना देना चाहते हैं, अपने पैशन को फॉलो करना चाहते हैं, वो बात। रही बात सक्सेस या फेलियर की, तो वो आराम से हो जाएगा। कई लोग ऐसे होंगे जिनका अभी जो नवंबर 23 वाला एग्जाम होगा उसके अंदर में फेल का रिजल्ट आ जाएगा और वो वापस से सोचने लग जाएंगे कि यार हमने ये एग्जाम देना चाहिए कि नहीं। दस बार मन ऐसा करेगा कि यार छोड़ देते हैं, चलना यार छोड़ देते हैं, अब नहीं हो रहा। यार इतने आसानी से तो महाभारत भी खत्म नहीं हुई थी मेरे भाई, इतने आसानी से तो महाभारत भी खत्म नहीं हुई थी। चाहते तो भगवान एक दिन में खत्म कर देते थे उसको, शायद एक दिन भी मैं बहुत बड़ी बात करता हूं, शायद उससे पहले खत्म कर देते थे। लेकिन ना भगवान हमेशा टेस्ट करना चाहते हैं कि यार आपकी बड़ी सफलता हैंडल करने के लिए क्या आपके पास उतना पेशेंस है या नहीं, क्योंकि it's all about patience, it's all the game is all about patience. जब भी थका हुआ महसूस करो, जब भी हारा हुआ महसूस करो, सबसे पहली बात तो जाओ you know fresh, you know अपना पूरा बॉडी के ऊपर अगर पॉसिबल है तो थोड़ा फ्रेश हो जाओ, नहीं नहाए हो तो नहा लो या फिर एटलीस्ट फ्रेश हो जाओ।
और यहाँ से आने के बाद बिल्कुल शांत मन से बैठना और अपने जहाँ पे भी आप पढ़ रहे हो study table something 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 वहाँ पे लिख के रखना if not me then who, not now then when. अगर मैं नहीं कर सकता तो कोई और कैसे कर सकता है, और अगर कोई और कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ। If not me then who, and not now then when. और अगर आज नहीं करना है तो कब करना है? मेरी बात ध्यान से सुनिएगा सर, आपकी एग्जाम को लेस देन 160 डेज बचे हुए हैं, आप काउंट कर सकते हैं। आपकी एग्जाम को लेस देन 160 डेज बचे हुए हैं और आप काउंट कर सकते हैं। If you are giving for May 24 attempt and if you are giving for November 24 attempt, तो भी आपके पास टाइम कम है looking at to the syllabus. तो सर आपने क्या करना चाहिए, आपने सर फोकस करना चाहिए और अपने आप से रोज ये सवाल पूछना चाहिए, not now then when, you know, not me then who. ये आपने सवाल पूछना ही चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आते हैं बेटा सेल्फ असेसमेंट से। आप सभी जानते हैं हम लोग जब अपना रिटर्न सबमिट करते हैं, हम लोग जो अपना क्या करते हैं बेटा, रिटर्न सबमिट करते हैं। रिटर्न सबमिट करने से पहले हम लोग एक tax भरते हैं, this is called as self assessment tax. Income tax जो है ना बेटा, ये पूरा का पूरा सेल्फ असेसमेंट, uh, you know law है। That means income tax आपको राइट देता है कि आप अपनी इनकम सेल्फ असेस करें, आप अपनी इनकम खुद निकालें as per the income tax law, right. इस सेल्फ असेसमेंट के बेसिस पे जो भी आपका tax आ रहा है, जो भी आपका इंटरेस्ट आ रहा है, जो भी आपका फीस पेबल आ रहा है, आप उसे क्या करें, पे करें। ये कब पे करना होता है सर? रिटर्न भरने के पहले ही। आप सभी लोगों ने ऑफिसेस के अंदर में काम किया है, रिटर्न भरने के टाइम पे जो भी tax पेबल आता है हम क्लाइंट से उतना अमाउंट पे करवा देते हैं, चलन की डिटेल रिटर्न में डाल देते हैं कि भैया इतना सेल्फ असेसमेंट tax पेड, तो tax पेबल में से इतना tax पेड बताते हैं और रिटर्न जो जाता है वो काय का जाता है बेटा, निल का जाता है। याद आ रहा है आपको? तो सेक्शन 140 ए सेल्फ असेस करने बोलता है आपकी income tax को, इंटरेस्ट को, फीस को, और इस सेल्फ असेसमेंट tax को you know पे करने बोलता है वो रिटर्न भरने से पहले। यस और नो? फर्दर ध्यान से सुनिए, जब आप ये सेल्फ असेसमेंट tax पे कर रहे होते हैं, इसमें से आपका अगर कोई टीडीएस कट हुआ है तो वो आप माइनस कर सकते हैं, आपको अगर कोई एडवांस tax पे किया हुआ है तो वो आप माइनस कर सकते हैं, आपका अगर कोई रिलीफ मैट रिलीफ अवेलेबल है, फॉरेन tax क्रेडिट या मैट रिलीफ अवेलेबल है तो वो भी आप क्या कर सकते हो सर, माइनस कर सकते हो। एंड नेट अमाउंट आपको क्या करना पड़ता है, सेल्फ असेसमेंट tax बोल करके पे करना पड़ता है। अब आपके मन में एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल उठना चाहिए कि सर मान लीजिए if I had paid my tax along with interest and fees to the income tax department and let's say income tax department assess my income, what they will first adjust? Let me give an example. मान लीजिए 8000 मेरा tax था, 1000 इंटरेस्ट था, 1000 फीस था। अब ये मैंने सबमिट कर दिया, income tax डिपार्टमेंट के हिसाब से मेरी लायबिलिटी आई 15,000 रुपए। अब 15,000 में से 10,000 मैंने पेड है, वो तो income tax डिपार्टमेंट एडजस्ट करेगा, हाँ या ना? तो वो पहले क्या एडजस्ट करेगा, tax पेबल एडजस्ट करेगा, इंटरेस्ट एडजस्ट करेगा या फीस एडजस्ट करेगा? वेल माय फ्रेंड्स, लॉ कहता है सबसे पहले वो फीस एडजस्ट करेंगे, फीस के बाद वो इंटरेस्ट एडजस्ट करेंगे और उसके बाद कुछ बचा तो वो tax में एडजस्ट करेंगे। यस, क्यों? क्योंकि इससे आपका जो बैलेंस tax है उसके ऊपर इंटरेस्ट रिकम्प्यूट होगा। तो जब वो you know आपने जब भी पे कर दिया, वो लोग इसको फर्स्ट कैसे एडजस्ट करेंगे? पहले वो फीस में एडजस्ट करेंगे, देन वो इंटरेस्ट में एडजस्ट करेंगे, देन ही वो काय में एडजस्ट करेंगे, tax में एडजस्ट करेंगे। Are you getting the point? So every time you have to self assess the income, you have to compute the tax on that income, interest and fees payable. इसमें से आप रट मत माइनस करेंगे। क्या माइनस करेंगे? रट मत। Are relief under section 8990, 89 के अंदर में आपको सैलरी से रिलेटेड रिलीफ है, that is arrears of salary से रिलेटेड रिलीफ है। 1991 के अंदर में जो आप फॉरेन में tax पे कर रहे हैं, D T double A credit जिसको बोलते हैं, वो रिलीफ आप माइनस करेंगे। यस। दूसरा, R is equals to relief, A is equals to any advance tax paid, T is equals to TDS TCS, MAT is equals to MAT and AMT credit. अब ध्यान से सुनिएगा, इसलिए मैंने कहा क्या, जो भी आपका tax पेबल आ रहा है इसमें से आपको रट मत माइनस करना है। क्या माइनस करना है बोलो जल्दी से? रट मत आपको क्या करना है, minus. R relief, A advance tax, T TDS and MAT is AMT और मैट क्रेडिट। ये आपको क्या करना है सर, माइनस करना है, राइट। और आपको इसे पे कर देना है। आप जब भी इसे पे करेंगे, पहले वो फीस में एडजस्ट करेंगे, फिर वो इंटरेस्ट में एडजस्ट करेंगे, फिर वो टैक्सेस में एडजस्ट करेंगे। यस और नो? चलिए चेक करिए। Where any tax interest or fees is payable by the assessee on the basis of return of income required to be furnished under section 139 or 142 or 148, the assessee is required to pay the tax before filing ROI after considering advance tax, TDS, TCS, MAT credit, relief in any, along with interest payable under section 191 subsection 2. तो आप क्या करेंगे, ये सब माइनस करेंगे। Where the amount paid by assessee fall short of the aggregate tax, आपने जो पे किया और डिपार्टमेंट ने जो निकाला, अगर ये फॉल शॉर्ट हो रहा है, the amount so paid shall be first adjusted towards fees, then adjusted towards interest, and the balance if any shall be adjusted towards tax payable. और हर टॉपिक के साथ साथ मैं इस चैप्टर के भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या करूंगा, लिखने बोलूंगा, और आप मेरे साथ क्या करेंगे, उस चीज को लिखेंगे भी। आप मेरे साथ क्या करेंगे सर, उस चीज को लिखेंगे भी। तो चेक करिए सर, आ जाओ, राइट। या एक काम करते हैं, लिखने वाला जो पार्ट है ये पूरा एक साथ कंप्लीट करते हैं, एक सेक्शन कंप्लीट होने के बाद तो लिखा दूंगा, डोंट वरी, लिखने वाला पार्ट पूरा एक साथ कंप्लीट करेंगे। चार्ट में वापस आइए मेरे साथ बार बार। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपने आपने क्या किया सर? सबसे पहला स्टेप सेल्फ असेसमेंट tax निकाल दिया सेक्शन 140 ए के हिसाब से, बराबर है। सेक्शन 140 ए के हिसाब से आपने क्या कर दिया, tax निकाल दिया। इसके बाद आप क्या सबमिट करेंगे सर? रिटर्न सबमिट करेंगे। रिटर्न के पूरे प्रोविजन हमने 139 से लेके 140 तक के देख लिए, यस और नो। ये रिटर्न कहाँ जाएगा सर? income tax डिपार्टमेंट में जाएगा। तो income tax डिपार्टमेंट में अज्यूम करते हैं कि आपका रिटर्न चले गया। अकॉर्डिंगली टीडीएस टीसीएस के रिटर्न ट्रेसेस में जाएँगे और आपके अदर इनकम के रिटर्न सीएएसएस में आएँगे। यहाँ रिटर्न भरने के बाद क्या होता है? Summary assessment. तो आइए नेक्स्ट सेक्शन आपका पढ़ के होना चाहिए, that is summary assessment. Next chapter आपका होना चाहिए कौन सा बेटा? समरी असेसमेंट 143(1। अब आते हैं सेक्शन 143 समरी असेसमेंट की ओर। एक बार चेक करो, डन है सर। आइए अब ये समरी असेसमेंट क्या होता है? All those return which has been filed, इनका ऊपर क्या होता है सर? समरी असेसमेंट होता है। ये जो समरी असेसमेंट होता है ये 143 सबसेक्शन 1 के अंदर में होता है। यस, समरी असेसमेंट के मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? समरी असेसमेंट किया क्यों जाता है और इसके मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? ध्यान से सुनिएगा सर, समरी असेसमेंट के मेजर 5 ऑब्जेक्टिव होते हैं। Point number 1, to rectify any arithmetical error. अगर जो आपने रिटर्न भरा है इसमें अगर कोई अर्थमेटिकल एरर है तो वो क्या कर देना, रेक्टिफाई कर देना। दूसरा, रेक्टिफाई द इनकरेक्ट क्लेम। अगर आपने कोई इनकरेक्ट क्लेम कर लिया है, मतलब मान लीजिए आपको डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए पर आपने क्या कर दिया है, क्लेम कर दिया है, तो वो उसको क्या करेगा, सही करेगा। तीसरा, disallowance of losses if return is filed after the due date. हम सेट ऑफ चैप्टर के अंदर में पढ़ते हैं कि भैया अगर return after the due date submit किया गया है तो फिर वो लॉसेस आपको सेट ऑफ करने नहीं मिलते। तो ऐसे कोई लॉसेस है जो आपने return filing, you know return आपने टाइम पे फाइल नहीं किया बट फिर भी आपने लॉस क्लेम किया है, तो ऐसे लॉसेस आपको क्या कर दिए जाएँगे, डिसअलाउ कर दिए जाएँगे। डिसअलाउंस ऑफ एक्सपेंडिचर और increase in income as mention in the audit report. जिन जिन लोगों के ऊपर ऑडिट एप्लीकेबल होती है इनके ऑडिट रिपोर्ट के अंदर में दो मेंशनिंग होता है। एक पहला ऐसे एक्सपेंसेस जो डिसअलाउ होने चाहिए, दूसरा ऐसे, अ, इनकम जो क्या होनी चाहिए, कंसिडर होनी चाहिए। तो ऐसे लॉसेस एंड इनकम को क्या किया जाता है, कंसिडर किया जाता है। Disallowance of deduction under section ten double A और chapter six A part C if the return is not filed on time. Chapter six A part C के कई डिडक्शन ऐसे हैं जिसका आपको बेनिफिट नहीं मिलता अगर आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो। तो चलिए वापस से देखते हैं। Whenever the return is filed, yes, whenever the return is filed, पांच एडजस्टमेंट उस रिटर्न के साथ सिस्टम ऑटोमेटिकली करेगा। याद रखिए ये जो असेसमेंट होता है जिसको हम कहते हैं समरी असेसमेंट, ये कोई ह्यूमन नहीं करता, ये सिस्टम करता है, सी ए एस एस या ट्रेसेस, ये सिस्टम करता है। और क्या एडजस्टमेंट करता है सर? पांच एडजस्टमेंट होती है। पहला अर्थमेटिकल एरर, दूसरा इनकरेक्ट क्लेम, तीसरा disallowance of losses if return is filed after the due date, disallowance of deduction in chapter 6A part C if return is filed after the due date, increase in income और disallowance of expenditure as mention in audit report. ये पांच एडजस्टमेंट करने के बाद, ये पांच एडजस्टमेंट करने के बाद अमाउंट पेएबल या रिफंड ड्यू निकलता है। क्या होता है बेटा, ये पांच एडजस्टमेंट करने के बाद अमाउंट पेएबल या रिफंड ड्यू निकलता है। अब अगर रिफंड आ रहा होता है, that refund is immediately granted, that refund is immediately granted. और अगर कोई अमाउंट ड्यू आ रहा है, राइट, कुछ अमाउंट पेएबल आ रहा है, तो इसके अगेंस्ट में आपको इंटीमेशन इशू होता है। इसके अगेंस्ट में क्या इशू होता है, इंटीमेशन इशू होता है। हम आगे चल के देखेंगे there is a difference between order and intimation. इसके पहले मैं जो बात कर रहा था ऑर्डर की बात कर रहा था, और अब जो मैं बात कर रहा हूं वो इंटीमेशन की बात कर रहा हूं। तो इस सवाल को अपने अंदर रखिएगा, what is the difference between intimation and order, right. यहां पे आपको इंटीमेशन इशू होता है और ये इंटीमेशन आपको रिक्वायर करता है कि भैया आप क्या करें, इसके ऊपर रिस्पॉन्ड करें, राइट। तो सिस्टम में अपने तरीके से क्या कर दिया, एडजस्टमेंट निकाल करके दे दिया। अब आपको क्या किया जाता है, इंटीमेशन इशू किया जाता है और इंटीमेशन के बाद you know wait किया जाता है आपके आंसर का। आपको थर्टी डेज मिलते हैं इस इंटीमेशन के ऊपर रिप्लाई करने का, बराबर है। अगर आपने कुछ रिप्लाई किया तो सिस्टम अकॉर्डिंगली एडजस्ट करेगा उनको देख करके, और अगर आपने रिप्लाई नहीं किया तो जो इंटीमेशन निकला है, जितने एडजस्टमेंट उनके अंदर में बोले हैं वो एडजस्टमेंट करके आपको फाइनल पेबल या रिफंड ड्यू निकाल दिया जाएगा। यस और नो। जनरल रूल ये है, जनरल रूल ये है जब भी कोई रिफंड आ रहा है वो आपको तुरंत दिया जाए। हालांकि एओ को अगर ऐसा लगता है कि भैया रिफंड देना ये you know problem हो सकता है फॉर the revenue, तो ऐसे केस में आपके रिफंड को क्या किया जा सकता है, हेल्ड भी किया जा सकता है। तो चलिए आइए एक एक पॉइंट देखते हैं समरी Assessment का। अब amendment क्या आया है, फाइनेंस एक्ट 2023 से समरी Assessment के टाइम लिमिट में amendment आया है। समरी Assessment के टाइम लिमिट में amendment आया है, तो हमें ये देखना होगा कि इंटीमेशन कब तक इशू हो सकता है, उसके टाइम लिमिट के अंदर में क्या आया है, amendment आया है। तो चलिए चेक करिए। Where a return has been furnished, देखो वर्ड क्या लिखा है, where a return has been furnished. तो अब एक बहुत प्रैक्टिकल सवाल आप सभी से पूछता हूं, वर्ड लिखा है where a return has been furnished. अगर रिटर्न फर्निश्ड नहीं किया तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं समरी Assessment हो ही नहीं सकता? बात समझिएगा, बहुत अच्छा सवाल पूछा है मैंने। लॉ कहां से चालू हो रहा है, where the return is furnished, यानी क्या मैं ऐसा भी कह सकता हूं कि अगर आपने रिटर्न फर्निश, अगर आपने रिटर्न फर्निश नहीं किया तो समरी Assessment पॉसिबल ही नहीं है। The answer is correct. अगर आपने रिटर्न सबमिट नहीं किया तो आपका समरी Assessment हो ही नहीं सकता। चेक कीजिए, where a return has been filed under section 139 और 142, such return shall be processed in the following manner. अगर आप वर्ड देखेंगे तो क्या लिखा है, such return will be processed. Sir कौन प्रोसेस करता है? सर सिस्टम प्रोसेस करता है। या तो ये ट्रेसेस में प्रोसेस होता है या तो ये सी ए एस एस में प्रोसेस होता है। किसमें प्रोसेस होता है बोले जल्दी से, सी ए एस एस के अंदर में क्या होता है, प्रोसेस होता है। तो रिटर्न प्रोसेस किया जाएगा। टोटल इनकम और loss shall be computed. System automatically क्या करेगा, आपका टोटल इनकम या टोटल लॉस कंप्यूट करेगा, right, after making following adjustment. कितने एडजस्टमेंट होंगे, पांच। इसको लर्न करना है, पांच एडजस्टमेंट होंगे। अर्थमेटिकल एरर, इनकरेक्ट क्लेम, ये दो हो गए पहले।
तीसरा disallowance of loss, disallowance of deduction if return is filed after the due date. Last, audit report, increase in income और disallowance of expenditure as mentioned in audit report. ये पांच चीजों को आपको याद रखना है, यही आंसर का मेन पार्ट है। सो, कौन कौन से एडजस्टमेंट किए जाएंगे? पहला अर्थमेटिकल एरर, दूसरा इनकरेक्ट क्लेम, तीसरा disallowance of loss if ROI is filed after the due date, चौथा disallowance of deduction if the return is filed after the due date, पांचवा disallowance of expenditure on increase in income as mentioned in audit report. Yes, before making adjustment intimation is given to the assessee. कोई भी एडजस्टमेंट करने से पहले आपको इंटीमेशन इशू किया जाएगा और आपको 30 दिन मिलते हैं इसको रेक्टिफाई करने के लिए, right. Before any adjustment is made intimation is given to assessee, yes, of such adjustment. The response received from the assessee, if any, shall be considered before making any adjustment. In case where no response is received within 30 days, such intimation and adjustment shall be made. अगर 30 दिन के अंदर में आपने कोई रिप्लाई नहीं किया, ये एडजस्टमेंट कर दी जाती है और आपको फाइनल इंटीमेशन क्या किया जाता है, इशू कर दिया जाता है। अच्छा जी, क्या किया जाएगा सर, क्या किया जाएगा? The tax, interest and fees if any payable और refund due shall be computed. ये सारे एडजस्टमेंट करने के बाद या तो आपका tax पेबल आएगा या तो आपका अमाउंट ड्यू आएगा, दोनों में से एक चीज हो सकती है, या तो रिफंड ड्यू आएगा, as the case may be, right. On the basis of total income computed an intimation is sent. आपको क्या किया जाता है, इंटीमेशन सेंड किया जाता है। कुछ बातें, जितना आपने एडवांस tax पे किया है, tax पे किया है, कोई फॉरेन tax क्रेडिट है, ये इंटीमेशन में अकॉर्डिंगली क्या हो जाता है, एडजस्ट हो जाता है। ये इंटीमेशन में क्या हो जाता है मालिक, एडजस्ट हो जाता है automatically. Are you getting the point? चलो आओ। The refund due to assessee shall be granted immediately. अगर अब नए लॉ के हिसाब से अगर आप देखेंगे, अगर कोई रिफंड होता है वो ग्रांट कर दिया जाता है। आपको भी पता है सर, क्लाइंट जो है, अब पहले एक जमाना था जब आर्टिकलशिप हम लोग कर रहे थे तब, अब तो खैर क्या होता है सर, पंद्रह पंद्रह दिन के अंदर में रिफंड आ जाते हैं। बहुत हो गया, एक महीने के अंदर में क्या कर दिया जाता है, रिफंड इशू कर दिया जाता है। यस और नो, बहुत हो गया, एक महीने के अंदर में क्या कर दिया जाता है, रिफंड इशू कर दिया जाता है। अब हमने कहा ये इंटीमेशन इशू हो जाना चाहिए। सर ये इंटीमेशन कब तक के इशू हो जाना चाहिए? भाई ये इंटीमेशन का कोई टाइम लिमिट है क्या? ये इंटीमेशन कब तक के इशू हो जाना चाहिए? The intimation shall be issued within 9 months from the end of financial year in which ROI is filed. तो इंटीमेशन कब तक के इशू करना है? 9 months from the end of financial year in which return is filed. जब रिटर्न फाइल किया, रिटर्न फाइलिंग के फाइनेंशियल ईयर एंड से 9 मंथ्स के अंदर में ये होना चाहिए। मतलब मान करके चलिए, for the financial year 22-23, that is assessment year 23-24, ROI filed on थर्टीथ जुलाई 2023। इंटीमेशन कब तक आ सकता है? अब बताइए, फाइनेंशियल ईयर एंड कब माना जा रहा है? 31 मार्च 2024। जिस साल रिटर्न भरा उस साल का फाइनेंशियल ईयर एंड कब हो गया? 31 मार्च 2024। हाँ या ना, सोच समझ के बताइए। यस। जिस फाइनेंशियल ईयर में आपने क्या किया, 9 months from the end of financial year in which return is filed. Return आपके फाइनेंशियल ईयर 23-24 में आया, से यस, राइट। अब आपका इंटीमेशन कब तक इशू होना चाहिए? अब आपका इंटीमेशन कब तक इशू होना चाहिए? नॉइस आ रहा है क्या सर? नहीं ना, आ रहा है, ओके, दो, दो मिनट के बाद। इंटीमेशन कब तक इशू होना चाहिए? यहां से कितने मंथ्स के अंदर में? 9 मंथ्स के अंदर में हो जाना चाहिए। मतलब अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी आप क्या कह सकते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2024 तक के आपको क्या इशू हो जाना चाहिए? इंटीमेशन इशू हो जाना चाहिए। सर ये इंटीमेशन आया और मान लीजिए इस इंटीमेशन में मेरे को और अमाउंट पेएबल आ गया, मुझे नहीं लगता मेरे को और अमाउंट पे करना चाहिए, मैंने मेरे जो कैलकुलेशन किए थे वो एकदम बराबर है। क्या इस इंटीमेशन के खिलाफ मैं कोई एक्शन ले सकता हूँ? क्या इस इंटीमेशन के खिलाफ मैं हायर अथॉरिटीज में जा सकता हूँ? बिल्कुल जा सकते हो सर। इस इंटीमेशन के खिलाफ आप अपील में जा सकते हो, इस इंटीमेशन के खिलाफ रेक्टिफिकेशन में जा सकते हो। मतलब ये जो इंटीमेशन हुआ है आप अपील में जा सकते हो, आप इस इंटीमेशन के अगेंस्ट में रेक्टिफिकेशन में जा सकते हो, पर मेरे फ्रेंड रिविजन में अलाउड नहीं है, रिविजन में आप नहीं जा सकोगे। मन में सवाल उठना चाहिए, इंटीमेशन के अगेंस्ट में रिवीजन में क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि सर रिवीजन सिर्फ ऑर्डर का हो सकता है, इंटीमेशन का नहीं। Come on, come again, revision सिर्फ ऑर्डर का हो सकता है, इंटीमेशन का नहीं। रिवीजन सिर्फ ऑर्डर का हो सकता है, इंटीमेशन का नहीं। गेटिंग द पॉइंट? तो चलिए वापस से, वापस से चलते हैं, प्लीज ध्यान से सुनिएगा। Point number 1, whenever the return is filed, return file करने के बाद क्या किए जाएंगे? रिटर्न में 5 एडजस्टमेंट किए जाएंगे। कौन से 5 एडजस्टमेंट होंगे? जल्दी जल्दी बोलो, कौन से 5 एडजस्टमेंट होंगे? पहला, arithmetical error, incorrect claim, disallowance of losses, disallowance of deduction if return is filed after the due date, increase in income और disallowance of expenditure as mentioned in audit report, as mentioned in audit report. Are you getting the point? Yes. अच्छा जी सर, ध्यान से सुनना। आपको इंटीमेशन इशू किया जाएगा 30 दिन का। आपको क्या इशू किया जाएगा? इंटीमेशन इशू किया जाएगा 30 दिन का, राइट। इसके बाद क्या होगा? रेक्टिफाई होगा, अमाउंट पेबल रिफंड ड्यू आएगा। ये इंटीमेशन कब तक इशू होना चाहिए? 9 months from the end of financial year in which ROI is filed. इसके खिलाफ अपील हो सकता है, इसके खिलाफ रेक्टिफिकेशन हो सकता है, इसके खिलाफ रिवीजन पॉसिबल नहीं है। Are you getting the point? Yes मालिक।
चलो लिखने का काम पूरा एक साथ करेंगे, डोंट वरी। अब आते हैं वापस से कहां पे सर, income tax अथॉरिटी पे। इसको बार बार मैं लेके आ रहा हूं, ध्यान से समझना। हाँ, आपने रिटर्न भरा, रिटर्न चैप्टर हम पहले देख लिए। रिटर्न भरने के बाद क्या हुआ, समरी असेसमेंट हुआ। समरी असेसमेंट होने के बाद अब income tax डिपार्टमेंट सोचेगा आपका असेसमेंट करना है या नहीं करना। नहीं करना तो असेसमेंट चैप्टर पूरा का पूरा यहीं खत्म, विषय खत्म, जो आपने दिया income tax डिपार्टमेंट ने वो एक्सेप्ट कर लिया, मैटर यहीं खत्म, ओके। दूसरा, दूसरा मान करके चल लो, अगर एओ क्या करता है, अगर एओ डिसाइड करता है कि हाँ चलो असेसमेंट करना है, तो आपने जो रिटर्न भरा ये तो सिर्फ समराइज स्टेटमेंट था ना मालिक, आपने जो रिटर्न भरा ये तो सिर्फ समराइज स्टेटमेंट था। अब उसको इंफॉर्मेशन भी चाहिए ना जिसके बेसिस पे आपने कंप्यूटेशन किया है। आपने कुछ बिल देख के कंप्यूटेशन किया होगा, आपने भी you know cash flow fund flow देख करके कुछ अपनी इनकम कंप्यूट करी होगी, राइट। तो हमारे को भी ये इंफॉर्मेशन चाहिए। प्लस ऐसा हो सकता है कुछ लोगों से you know दो साल से रेड फ्लैग आ रहा था कि इनका क्या करो, आ, इनका असेसमेंट करो, इनका असेसमेंट करो, इनका असेसमेंट करो, लेकिन आप टाइम के चक्कर में असेसमेंट कर ही नहीं पा रहे थे, एओ के पास टाइम ही नहीं था असेसमेंट करने के लिए। तो ऐसे केस में क्या होता है मालिक, नेक्स्ट सेक्शन का यूज होता है। नेक्स्ट सेक्शन इज 142(1। यस, अब आप ध्यान से देखिए, मैंने पहले आपको 143 पढ़ा दिया और फिर 142 पढ़ाया। income tax में सेक्शन का सीक्वेंस वैसा नहीं है कि इसके बाद ये पढ़ना है, इसके बाद वैसे ही पढ़ना है। आप अगर इसको लॉजिकली पढ़ोगे ना तो आपको मजा आएगा। यानी अब आपको क्या चाहिए, इंफॉर्मेशन चाहिए। Coming to the next section 142(1, coming to the next section 142(1। अब ये 142(1 क्या बोलता है जरा ध्यान से सुनिएगा। 142(1 आपको दो पावर देता है। 142(1) 1 एओ चाहे तो किसी असेसी से रिटर्न भरवा सकता है, मतलब 139 में जो रिटर्न भरना है वो तो है ही है। अगर 142 का नोटिस आता है तो भी असेसी को क्या करना पड़ता है, रिटर्न भरना पड़ता है। यस, तो रिटर्न दो तरीके से, वॉलेंट्रीली 139 और एओ मैंडेटरीली किसी से रिटर्न भरा सकता है 142। यस, एओ मैंडेटरीली किसी से रिटर्न भरवा सकता है 142। Are you getting the point? So let us start. इस सेक्शन को कहा जाता है इंक्वायरी बिफोर असेसमेंट, क्योंकि कोई भी असेसमेंट करने से पहले एओ को क्या चाहिए बेटा, उस बारे में इंक्वायरी चाहिए, उस बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए। ये इंफॉर्मेशन कहां से निकलती है भाई साहब, इस सेक्शन से निकल सकती है। तो 142(1) 1 कुछ लोगों से क्या भरवाएगा, रिटर्न भरवाएगा, चेक करिए, राइट। 142(1 कुछ लोगों से क्या करवाएगा, रिटर्न भरवाएगा। 142(1) 2 कुछ लोगों से क्या करवाएगा, इंफॉर्मेशन मंगवाएगा। अच्छा जी सर, सर ये जो रिटर्न भरना होता है ये कौन से फॉर्म में भरा जाता है, ये अगेन आईटीआर्स में ही भरा जाता है। सर ये जो रिटर्न होता है ये कब तक के भरना होता है, नोटिस के अंदर में लिखा होता है कि आपको कब तक के सबमिट करना है। Are you getting the point? So inquiry before assessment for the purpose of making assessment, AO shall, for the purpose of making assessment, AO shall require the assessee to file return. 142.1.1 filing of return.
If assessee has not filed ROI, AO shall require the assessee to file return in the prescribed time in the prescribed manner. तो एओ खुद उस नोटिस के अंदर में लिख करके देता है आपको कौन सा फॉर्म भरना है, कितने टाइम लिमिट तक के भरना है, किस मोड में सबमिट करना है, right. The return so filed shall deem to be return filed under 139। ये भी जब आप कोई रिटर्न सबमिट करते हैं तो ये अज्यूम किया जाता है कि आपने 139 की प्रोविजन के अंदर ही, दैट इज वॉलंटरीली ही आपने क्या किया है, रिटर्न को सबमिट किया है। गेटिंग द पॉइंट? अच्छा जी सर, अब कुछ लोगों से क्या करेगा वो इंफॉर्मेशन मंगाएगा, कुछ लोगों से क्या करेगा मालिक वो बताओ जल्दी से, इंफॉर्मेशन मंगाएगा, राइट। बताओ कौन सी इंफॉर्मेशन मंगाएगा सर? हर तरीके की इंफॉर्मेशन, जिस बेसिस पे आपने अपनी इनकम कंप्यूट की है, जिस बेसिस पे आपने एक्सपेंसेस क्लेम किए हैं, आपने असेट्स रिकॉग्नाइज किए हैं, वो कोई भी तरीके की क्या कर सकता है, इंफॉर्मेशन मंगा सकता है। जनरली, जनरली राइट, मैक्सिमम जो इंफॉर्मेशन आप मंगाते हैं वो 3 years prior to previous year की मंगाते हैं। जनरली जो इंफॉर्मेशन मंगाई जाती है वो 3 years prior to previous year मंगाते हैं, right. So 142.12 producing the information to produce or cause to produce such accounts documents as the AO may require, including statement of asset and liabilities for not more than 3 years prior to previous year. तो किसी भी डिटेल्स आपको मंगाई जा सकती है, इसके पहले के सालों की भी डिटेल मंगाई जा सकती है, but generally not more than 3 prior previous year. Previous approval of JC, JC मतलब क्या था बेटा, joint commissioner. Previous approval of JC is required if details of all asset and liabilities are required not included in account. अब आप सभी जानते हैं कि भैया जो असेट्स की वैल्यू बहुत डाउन होती है या 100% डेप्रिशिएट हो जाती है, वो असेट तो कंपनी के पास होते हैं, लेकिन उन असेट्स को हम ऑफ बैलेंस शीट असेट बना देते हैं। तो off balance sheet asset and liabilities अगर कुछ होगी, इसके रिकॉर्ड्स भी अगर आपको मंगाने हैं, ज्वाइंट कमिश्नर से अप्रूवल लीजिए और ये रिकॉर्ड्स भी आप तक के पहुँच सकते हैं। ज्वाइंट कमिश्नर से अप्रूवल लीजिए और ये रिकॉर्ड्स भी क्या हो सकते हैं सर, आप तक के पहुँच सकते हैं। Yes or no? This notice can be issued without any time limit, but obviously before completion of time limit of assessment. ये जो नोटिस है 142.1 की, ये कभी भी इशू हो सकती है। लॉ में इसको भेजने का कोई टाइम लिमिट लिखा हुआ नहीं है, पर हाँ लॉ में ये जरूर लिखा है कि असेसमेंट कब कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो असेसमेंट अगर आपको कंप्लीट करनी है मतलब इंफॉर्मेशन आपको चाहिए। यस, नोटिस भेजने का कोई टाइम लिमिट नहीं है, लेकिन असेसमेंट टाइम लिमिट खत्म होने से पहले ही आप क्या चाहोगे, इंफॉर्मेशन चाहोगे। इसीलिए लिखा है there is no time limit to send the notice, but obviously before completion of time limit of assessment under 153.1। Yes, assessee shall be given an opportunity of being heard in respect of material gathered. अगर कोई अपना मटेरियल गैदर हुआ है, राइट, इसके खिलाफ, असेसी के खिलाफ, तो उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दी जाती है, उसको एक्सप्लेन करने का मौका दिया जाता है और इस एक्सप्लेनेशन के बेसिस पे ही क्या होता है, एओ आगे बढ़ेगा।
अब आते हैं कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे अगर ये इंफॉर्मेशन नहीं दी तो। एओ ने रिटर्न भरने बोला था, रिटर्न नहीं भरा। एओ ने इंफॉर्मेशन मंगाई थी, आपने इंफॉर्मेशन नहीं दी, नहीं क्या हो जाएगा ये भी तो समझो। सर पहला कॉन्सिक्वेंसेस है वो आपकी बजा देगा, दैट इज अब जो आप पे असेसमेंट होगी वो होगी बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। अब जो आप पे असेसमेंट होगी वो क्या हो जाएगी बेटा, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। ध्यान से सुनिएगा, अगर आपने रिटर्न भरने बोला था रिटर्न नहीं भरा, या इंफॉर्मेशन देने बोली थी इंफॉर्मेशन नहीं दी, जो असेसमेंट आपके ऊपर होगी वो होगी बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। दूसरा, एओ का ऑर्डर न मानने के लिए ten thousand each such default, ten thousand rupees each such default की आपको क्या लग सकती है सर, पेनल्टी लग सकती है। यस, आपको जेल हो सकती है एक साल की, दैट इज प्रोसिक्यूशन हो सकता है आपके ऊपर कितने का बेटा, एक साल के ऊपर, एक साल तक आपके प्रोसिक्यूशन हो सकता है। आपके ऊपर सर्च एंड सीजर भी हो सकती है अंडर सेक्शन 132, आपके ऊपर सर्च एंड सीजर भी हो सकती है 132 के तहत। तो चार कॉन्सिक्वेंसेस है अगर आपने 142 का ऑर्डर नहीं माना। पहला कॉन्सिक्वेंसेस है बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हो सकता है। दूसरा कॉन्सिक्वेंसेस है पेनल्टी यू नो लग सकती है कितनी की बेटा, दस हजार रुपए ईच सच डिफॉल्ट की। प्रोसिक्यूशन हो सकता है कितना, एक साल तक का, या फिर सर्च एंड सीजर का क्या निकल सकता है, ऑर्डर भी निकल सकता है। यस, जनरली ये जो नोटिस होता है ना सीधा यू नो स्क्रूटनी असेसमेंट के ऑर्डर के साथ निकलता है, मतलब स्क्रूटनी असेसमेंट और इंफॉर्मेशन दोनों एक साथ नोटिसेस निकलते हैं। Normally the notice under 142 and 143 right, ये एक साथ क्या किए जाते हैं, इशू किए जाते हैं, राइट। अब मुझे बात बताइए, क्या एओ अपना असेसमेंट कंप्लीट कर पाएगा without this particular section? The answer is no. AO cannot complete the assessment without issuing notice under 142, क्योंकि 142 के बिना किसी भी असेसमेंट को कंप्लीट करने का मतलब ये होगा कि आपके रिटर्न के बेसिस पे उसने असेसमेंट कर दी, आपकी डिटेल्स देखी नहीं, आपकी इंफॉर्मेशन चेक ही नहीं करी, तो ये सर कैसे होगा ना? आपकी इंफॉर्मेशन चेक करने के बाद ही क्या किया जा सकता है, उसको वेरीफाई किया जा सकता है। तो AO cannot complete the assessment without issuing the notice under 142। Clear है मालिक? चलो सबसे पहले ये तीन सेक्शन लिखते हैं। आइए लिखने का प्रोग्राम पूरा करते हैं। Give the heading assessment procedure. आप जानते हैं मैं साथ साथ में नोट्स भी लिखा रहा हूं ताकि आपके पास एक स्पेशल नोट्स बन जाए अपार्ट फ्रॉम फास्ट ट्रैक।
Where any tax, interest, fees is payable on the basis of return furnished, such tax must be paid through self assessment tax after adjusting for tax already paid. ये एक काम करो, after adjusting for relief under section 89, 90, 90A, 91, any advance tax paid, TDS, TCS credit, MAT oblique AMT credit, MAT oblique AMT credit. Done बेटा, MAT oblique AMT credit. Next आता है बेटा summary assessment. Summary assessment where a return is filed under section 139 और आपसे जबरदस्ती भी भराया जा सकता है 142(1 के अंदर में, such return shall be processed as under.
arithmetical error, incorrect claim, disallowance of losses if ROI filed after the due date, deduction if ROI filed after the due date of filing ROI, increase in income or disallowance of expenditure as mentioned in audit report. <coughs> बराबर डन है सर। चलिए, intimation shall be issued, intimation shall be issued within 9 months from the end of financial year in which ROI is filed.
Adjustment accordingly be made. No response filed in 30 days. Adjustment made accordingly. Sum payable or refund due is calculated. Sum payable or refund due is calculated. Done है बेटा, चलो डन। अब आते हैं नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर, सेक्शन 142(1, inquiry before assessment. 142(1)(1, 142(1)(2, 142(1)(1 require assessee to file ROI in prescribed time and manner. 142(1)(2 require assessee to provide information oblique document to assessing officer. Consequences of non-compliance. Point number A, point number B.
Penalty rupees ten thousand, best judgment assessment under section 144, prosecution up to 1 year, search under section 132. है ना बेटा? चलिए सर, तो यहाँ तक कि हम लोगों ने पढ़ा है। ब्रेक से पहले हमने Assessment चालू किया, क्लबिंग खत्म किया, Assessment चालू किया। Assessment के अंदर के तीन सेक्शन पढ़े। 140 ए क्या था बेटा? Self Assessment. 143 1 क्या था बेटा? Summary Assessment. 142 1 क्या था बेटा? Inquiry before Assessment. तो यहाँ लेंगे हम लोग एक ब्रेक और ब्रेक के बाद अगले पार्ट के अंदर में हम मिलेंगे Assessment के आगे के टॉपिक से। उम्मीद कर रहा हूँ आपको बहुत ज्यादा मजा आ रहा है सर, पढ़ते रहिए, कंटिन्यू करते रहिए एंड वीडियो को बहुत सारा लाइक दीजिए ताकि हम वीडियो सीरीज को जल्दी से क्या कर सके, अपडेट कर सके। Thank you so much, take care.